नाउ अब हमने लास्ट में कौन सा क्वेश्चन किया था? यस, ये वाला क्वेश्चन था, pH is equal to minus log H plus वाला अब हमने बात करी थी इसमें, ठीक। अब देखिए ये सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए थे, यहाँ से आइए क्वेश्चन नंबर एट से। अब देखिए बच्चों कह रहा है अ लोकल मैजिशियन वॉज, अब वही चीज़ है यार, सब पुरानी चीज़ है। देखो लोकल मैजिशियन वॉज शोइंग, ठीक है, कोई, कोई मैजिशियन होगा, वो एक जादू दिखा रहा था भैया लोगों को किसी गांव में, विलेज में, और उसने क्या किया, ही टुक एगशेल, जल्दी से बताइए जरा, एगशेल लिया तो बताओ एगशेल में कौन सा केमिकल होता है, कौन सा केमिकल कंपाउंड होता है एगशेल में, बताइए जल्दी से बताइए। जैसे ही एगशेल का सवाल आएगा कैल्शियम कार्बोनेट होता है, ठीक है ना, तो बस हो गया, आप क्या दिक्कत है यार, चेक कर लो, कैल्शियम कार्बोनेट होगा उसकी एगशेल में, है ना, सी ए सी ओ थ्री। और बताओ इसका नेचर कैसा होता है, बेसिक कैल्शियम का कार्बोनेट है, मेटल का कार्बोनेट है, तो बेस हो गया ये। तो जरूर वो लोगों को कैसे बेवकूफ बना रहा होगा, किसी Acid से रिएक्शन करा के, पढ़ लो। एज अ रिजल्ट, हाँ, eggshell and poured solution over it, है ना, इसके ऊपर एक सॉल्यूशन डालता है। तो बताओ जो सॉल्यूशन इसके ऊपर डालता होगा एगशेल के ऊपर, ये एगशेल है इस तरीके से, और इसके ऊपर ये एक सॉल्यूशन डालता होगा, बताओ सॉल्यूशन कैसा डालता होगा, एसिडिक डालता होगा कि नहीं डालता होगा, बताओ। अब बताओ क्या बताने की जरूरत है मुझे इस क्वेश्चन को, बताओ। Acid कोई भी ले लो यार, ठीक है, तो नाइट्रिक Acid के साथ पढ़ाया था, नाइट्रिक Acid ले लीजिए, ये लीजिए, नाइट्रिक Acid का सॉल्यूशन डाला है, बैलेंस कर लोगे, कैल्शियम नाइट्रेट बनेगा, लास्ट क्लास में हो चुका है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही जो निकलेगी वही तो एफेवेसेंस देगी। एफेवेसेंस क्या है, बुदबुदाहट की आवाज, बुदबुदाहट की आवाज के साथ एक गैस निकलेगी जो कि बुदबुद बुद ऐसी आवाज करेगी, ठीक। तो एफेवेसेंस के साथ यानी कि बुदबुदाहट की आवाज के साथ एक गैस निकलेगी, और वो गैस कौन सी है आपकी, कार्बन डाइऑक्साइड है, चेक कर लो, है ना। और ये कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है, एक तो लाइम वाटर को मिल्की कर देता है, तो क्या पता वो बोल देता कि लाइम वाटर को मिल्की कर देता है, या तो वो क्या करेगा, फायर एक्सटिंग्विशर का काम करेगा, आग को बुझा देता है। तो when he took a burning match stick over it, it went off. तो देखो कैसा जादू दिखा रहा है लोगों को, समझ रहे हो। ये ऐसे अंडे के छिलके, इस पे उसने Acid डाला होगा, लोगों को बताया नहीं, कह रहा देखो एक केमिकल डाल रहा हूं, कुछ मतलब कुछ डाल रहा होगा, और यहां से गैस निकलती होगी, और जैसे गैस निकलती होगी तो माचिस की तीली लाता होगा, जलती हुई माचिस की तीली, तो ये बुझ जाती है। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है फायर एक्सटिंग्विशर होती है। ये लीजिए, तो लोग सोचेंगे कि जादू जादू कर रहा है सर, एफेवेसेंस सिर्फ सी ओ टू में ही होगा। हाँ देखिए आपके सिलेबस में क्लास टेंथ में जब भी ब्रिस्क एफेवेसेंस बोलेगा वो, तो समझ लीजिएगा बुदबुदाहट की आवाज के साथ सी ओ टू गैस निकल रही है। देखिए ऐसा नहीं कि कोई और गैस आवाज नहीं करती, करती है भाई, आप सवाल भी तो पहचानो ना, आप सवाल क्यों नहीं पहचानते हो बताओ। बर्निंग मैच स्टिक को वेंट ऑफ कौन करेगा बताइए, कौन सी गैस ऐसी होती है जो जलती हुई माचिस की तीले को बुझा देती है बताइए भाई। ऐसे भी तो पहचानोगे ना आप, ऐसे भी तो पहचानोगे ना कि कार्बन डाइऑक्साइड है, है ना, बात समझ रहे हो। तो ये चीज है, ठीक है ना, हम्म, पहचानोगे भी तो, ठीक है ना, तो पहचान गए होगे बच्चों, बैलेंस है, रिएक्शन आप चेक कर लीजिए, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आइडेंटिफाई the solution part. तो सॉल्यूशन पार्ट कैसा है, एसिडिक है, एसिडिक सॉल्यूशन है, अब उसमें कोई भी एसिडिक ले लो तो नाइट्रिक Acid का सॉल्यूशन ले लिया यहाँ पर रिएक्शन दिखाने के लिए। And the substance present in eggshell, eggshell में क्या प्रेजेंट होता है, कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3। कह रहा what is the reason behind effervescence, effervescence क्यों, क्योंकि हमारी कौन सी गैस निकलती है, CO2, तो CO2 की वजह से ही एफेवेसेंस आ रही है, बुदबुदाहट की आवाज आ रही है CO2 gas की वजह से ही, ठीक। उसके बाद राइट बैलेंस, तो ये है बैलेंस इक्वेशन। उसके बाद give common name to the substance present in the eggshell, eggshell में जो प्रेजेंट होता है, सुन लो ध्यान से, कैल्शियम कार्बोनेट तो उसका केमिकल नेम है यार, सुन लो ध्यान से भैया, भूल गए हो क्या, ये इसका केमिकल नेम क्या है, इसका केमिकल नेम क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट। केमिकल नेम नहीं पूछा है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो। इसका आपको कहा गया, इसका कॉमन नेम पूछा है, इसका कॉमन नेम पूछा है। जरा बताइए कैल्शियम कार्बोनेट का कॉमन नेम क्या पढ़ाया था, कैल्शियम कार्बोनेट का कॉमन नेम क्या पढ़ाया था, limestone, yes yes yes, limestone, ठीक है, लाइमस्टोन, ठीक। तो इसका कॉमन नेम क्या हो जाएगा, लाइमस्टोन, बिल्कुल सही है, क्या दिक्कत है, लाइमस्टोन होता है। क्या कॉमन नेम किसका, आपका चैप्टर नंबर वन के रिवीजन में था, आपको याद आ गया होगा, ठीक। उसके बाद तो बस ये हो गया, आगे बढ़ते हैं, ठीक। इसके बाद draw label diagram to show the acid solution in water conduct electricity. तो बताओ क्या ये वाला आप एक्टिविटी नहीं दिखा पाओगे कि हमने यहाँ एक Acid डाला, यहाँ एक रबर का कॉर्क लगा दिया, टू नेल्स लगा दी, इसमें हमने डाइल्यूट Acid का सॉल्यूशन रखा और सिक्स वोल्ट की एक बैटरी लगा दीजिएगा और यहाँ बल्ब बल्ब ग्लो कर जाएगा, सर्किट कंप्लीट होगा, क्योंकि यहाँ फ्री आयंस अवेलेबल रहेंगे। हो जाएगा, बताइए हो जाएगा, बोलिए फटाफट। लाइम स्टोन ही लिखिएगा भाई, सुन लीजिए ध्यान से। चौक पाउडर मार्बल यहाँ तो वो मिलता है, है ना, करेक्ट, ओके ओके, तो ये चीज़ है, ठीक है। मार्बल और ये सब मत लिख के आइएगा, मार्बल मार्बल तो उसका एक मिलता है ना, मार्बल में मिलता है, चौक पाउडर में मिलता है, ठीक है। लाइम स्टोन लिखो ना, बेस्ट है, वही तो बताया था, ठीक है। तो ये हो जाएगा करेक्ट। अच्छा ये वाली आप डायग्राम बना लोगे, ये वाला एनसीईआरटी में जो रिवीजन में कराया था, हो जाएगा, बोलो बोलो बोलो, ठीक। सर सारे डायग्राम ही इंपॉर्टेंट हैं, हाँ सारे डायग्राम ही। एक बात बताइए भाई, डायग्राम आप समझो ना, एक बात बताओ, मुझे तो ये प्रैक्टिस करने की जरूरत कभी नहीं पड़ेगी, बताओ क्या इसमें हमें क्या दिखाना है, बताओ, कुछ नहीं। तो अब ये इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में नहीं आ रहा, ये तो हमेशा माइंड में होना चाहिए, ये तो हमेशा माइंड में होना चाहिए, ठीक। हम्म, वैसे तो एनसीईआरटी के सारे ही डायग्राम इंपॉर्टेंट है, वो तो बोला ही जाता है भाई, मैंने तो आपको डेंजर वाला सिंबल भी दिखाया था, देखिएगा किसी सैंपल किसी एग्जाम में वो आ जाएगा क्वेश्चन आपका, चार ऑप्शन दिए रहेंगे, चार डायग्राम बने रहेंगे उसमें, या एक डायग्राम बना रहेगा, चार ऑप्शन दिए रहेंगे, डेंजर साइन वाला जो था, ठीक। चलो बहरहाल अब इधर आओ नो, तो कर लोगे ना, इधर आ जाओ भैया जल्दी से फटाफट। देखो ये सवाल आपका बच्चों है ना, कोई खास सवाल होगा नहीं मेरे ख्याल से। सवाल नंबर नाइन देखिए स्टूडेंट्स, फटाफट आ जाइए, है ना, चलो आ जाओ फटाफट। क्या कहता है, एनसीईआरटी के डायग्राम तो इंपॉर्टेंट है ही अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं तो। इधर देखो जरा, name the gas which is liberated when acid reacts with the metal. अब भैया Acid रिएक्ट विद मेटल बताओ क्या पढ़ा है हमने, बताओ। लो एक Acid ले लिया, मेटल ले लिया, तो कौन, अच्छा एक मिनट जरा, उसने हमसे गैस पूछी है ना, तो गैस कौन सी निकलेगी बताओ। हाइड्रोजन गैस आपको पता है जनरली निकलती, तो हाइड्रोजन, और इसका टेस्ट क्या होता है, पॉप साउंड, ठीक है ना, पॉप साउंड ये आपको पता है। How you will test the presence of this gas, तो आप यहाँ पर एक इस, क्या लेके आओगे, स्प्लिंटर या फिर मैच स्टिक लेके आओगे या फिर कैंडल लेके आओगे, तो बर्निंग विद पॉप साउंड, ठीक है, सबको पता है। अगला सवाल कह रहा राइट द केमिकल। अब ये देखो बच्चों, केमिकल इक्वेशन करनी है जिंक मेटल की एचसीएल के साथ, मैं नहीं बता रहा हूँ, सबको पता है। जिंक प्लस एचसीएल के ZnCl2 aqueous और हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी, बैलेंस कर लो। उसके बाद विद द सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये बहुत इंपॉर्टेंट थी भाई, यही तो पढ़ाना चाहता था वो, यही तो सुबह बताया था। अरे ये रिएक्शन पेपर में आए ना, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। मैंने एक टेबल में भी आपको दिखाया था, ये टेबल का मतलब एक सवाल मैंने एग्जाम्पलर का करवाया था लास्ट क्लास में, याद है? बताइए बताइए, ठीक है, ओके, तो ये हो जाएगा करेक्ट। बोलो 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 फटाफट बोलो भैया। और कलर, कलर याद कर लेना जो बच्चे ऑनलाइन अभी क्लास में ऐप वाली पे, बताइए कलर वाले सब सवाल अब कर लोगे। देखो इतना कठिन कलर नहीं आता है, इतना डिफिकल्ट कलर का सवाल नहीं आता था, मैंने पूरे आपके करा दिए, सारे हो जाएंगे। हाँ, sodium zincate form, yes, N A two Z N O two और हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। यही तो एक बेस है हमारे सिलेबस में जो जिंक के साथ रिएक्शन करके सोडियम जिंकेट देता है, ठीक, ये तो बड़ी फेमस रिएक्शन थी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाइए, identify the acid and base of ammonium chloride. हाँ भाई अब बताइए जरा, मैंने आपको सिखाया है ना सॉल्ट एसिडिक है या बेसिक है, पीएच ऑफ सॉल्ट वाले टॉपिक में, बताओ जरा अमोनियम क्लोराइड लिया आपने, चलो आ जाओ भैया फटाफट। अमोनियम क्लोराइड लिया, अब कहां पर करूं, जगह तो है नहीं, यहां कर दूं, समझ जाओगे। इधर देखो अमोनियम क्लोराइड आपने लिया NH4Cl, तो इसको दो पार्ट्स में ब्रेक करोगे, यहां से आपको मिलेगा अमोनियम आयन, तो ये हो गया कैटायन, और यहां से मिलेगा Cl माइनस. अब अमोनियम आयन को क्या देंगे, OH माइनस, तो ये बनेगा अमोनियम हाइड्रोक्साइड, और Cl माइनस को क्या देंगे, H प्लस, तो ये बनेगा HCl। अब बताओ HCl क्या है, स्ट्रॉन्ग Acid है, और NH4OH क्या है, वीक बेस है। क्यों भाई भूल गए हो क्या? अरे भूल गए हो क्या, भूल गए हो क्या? क्यों भाई क्या क्या पढ़ाया था बताओ? Copper hydroxide weak base, zinc hydroxide weak base, भूल गए हो क्या रिवीजन की क्लास में? और अमोनियम हाइड्रोक्साइड भी वीक बेस, करेक्ट। ये सब क्या है आपके, वीक बेस हैं कि नहीं है बताइए? ये सब क्या है आपके, वीक बेस है कि नहीं है बताइए? ठीक, तो चेक कर लो, ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड वीक बेस है, WB का मतलब वीक बेस, और HCl क्या है, स्ट्रॉन्ग Acid है। HCl क्या है, स्ट्रॉन्ग Acid है। तो स्ट्रॉन्ग Acid और वीक बेस का जो सॉल्ट होगा वो कैसा होगा, नेचर बताओ फटाफट। स्ट्रॉन्ग Acid और वीक बेस का नेचर बताइए जरा। यस यस, जो स्ट्रॉन्ग है वही तो डोमिनेट करेगा, ठीक है।
जो स्ट्रांग है वही तो डोमिनेट करेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से नेचर कैसा आएगा इस सॉल्ट का, अमोनियम क्लोराइड का नेचर, अमोनियम क्लोराइड जो सॉल्ट था इसका नेचर कैसा आएगा, एसिडिक आएगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग Acid है, ठीक है ना। तो अमोनियम क्लोराइड का नेचर कैसा आ रहा है, एसिडिक। अगर एसिडिक आ रहा है, अगर एसिडिक आ रहा है तो पीएच कितना होगा इसका, पीएच लेस देन सेवन होगा। अगर पीएच पूछ लेता तो बता देते, रेंज पीएच की जीरो से सेवन के बीच में होगी, चेक कर लीजिए, मींस लेस देन सेवन, क्या पता जीरो, जीरो तो वैसे नहीं होगी <laughs> जीरो नहीं होगी, इतना, इतना जबरदस्त भी एसिडिक नहीं है <laughs> ठीक है ना, तो लेस देन सेवन होगी, है ना। अब सुनो, खास बात यह है कि ये रिएक्शन क्या आप कर लोगे बताओ। अब आपको Acid पता चल गया, बेस, तो Acid बेस रिएक्शन करा के, ये देखिए कराया हुआ है, अब मैं लिख नहीं रहा हूं, ये रहा Acid बेस और सॉल्ट और वाटर बन जाएगा, N H four C L plus water बन जाएगा, चेक कर लो। ये रिएक्शन भी आपको पता होनी चाहिए, जो कि आपको अच्छी तरीके से पता है। कोई डाउट है बताइए। अमोनियम हाइड्रोक्साइड प्लस एच ये बेस है, ये Acid है, सॉल्ट और वाटर मिल जाएगा, अमोनियम क्लोराइड प्लस वाटर हो जाएगा, बताइए हो जाएगा। और mention the pH range of this salt, तो लेस देन सेवन लिख दीजिएगा, लेस देन सेवन, ठीक। क्या हम, क्या हम आगे बढ़ें बताओ, क्या हम आगे बताइए, ब्लूइश शेड आएगा जरा बताइए, यूनिवर्सल इंडिकेटर का सॉल्यूशन अगर हम इसमें थोड़ा सा मिलाएं, किसमें, अमोनियम क्लोराइड में, तो ब्लूइश शेड आएगा या रेडिश शेड आएगा, कैसा शेड आएगा बताइए। अमोनियम क्लोराइड का एक्वा सॉल्यूशन अगर ले लें, अमोनियम क्लोराइड को पानी में डालें एक्वा सॉल्यूशन, तो शेड कैसा आएगा, reddish, yes yes yes, reddish आएगा। रेडिश मतलब ऑरेंज ऑरेंज उसी में हो सकता है, रेडिश ऑरेंज येलोइश ऐसा कुछ आ सकता है, लेकिन ब्लूइश नहीं आएगा। ब्लूइश तो बेस की तरफ होता है, Acid की तरफ रेड कलर होता है, आपको पता है, reddish orange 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 yellow ये सब होते हैं, ठीक है ना, करेक्ट, ओके। तो ये चीज़ है, ठीक। नाउ आ जाओ जरा नेक्स्ट, आ जाओ फटाफट नेक्स्ट। नाउ अब देखो यार वही सवाल है, हम्म वही सवाल है, क्या करोगे बताओ। क्वेश्चन नंबर टेन वही सवाल है, सुबह वाला जो सुबह किया था, है ना। चेक कर लो, ए बी सी डी के पी एस दिए हुए, ठीक है ना, ए बी सी डी के पी एस दिए हुए, ठीक है। तो अगर आप इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लोगे तो बी का पीएच कितना है, वन, तो बी पहले आएगा, बी का पीएच कितना है, वन। उसके बाद फोर किसका पीएच है, ए का, तो ए का पीएच हो गया फोर, सही है। उसके बाद इलेवन, फिर क्या आ गया वन, वन के बाद फोर और फोर के बाद सेवन, सेवन किसका है, डी का, तो डी का पीएच क्या है सेवन, और नाइन किसका है आपका, ई का, तो ई का पीएच हो गया नाइन, और उसके बाद इलेवन किसका हो गया पीएच, ए बी सी, ये सी का पीएच हो गया इलेवन, चेक कर लो, ठीक, ये हो गया। अब बताओ इसमें से न्यूट्रल कौन है, तो डी इसमें से न्यूट्रल है, एनसीईआरटी का सवाल है, चेक कर लो। फिर स्ट्रांगली एल्कलाइन, हाँ भाई स्ट्रांगली एल्कलाइन कहाँ से कहाँ होते थे, स्ट्रॉन्ग बेस कहाँ से कहाँ होते थे, टेन पॉइंट फाइव से ट्वेल्व, टेन पॉइंट फाइव से फोर्टीन तक, है ना, टेन पॉइंट फाइव से फोर्टीन के बीच में देखो सी, तो ये हो गया सी, ठीक है, चेक कर लेना।
चेक कर लेना भाई, स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन सी हो जाएगा। उसके बाद एल्कलाइन मतलब बेसिक, फिर स्ट्रांगली एसिडिक कौन हो जाएगा बताओ? स्ट्रांगली एसिडिक जिसका पीएच सबसे कम है यानी कि बी, ठीक। फिर वीकली एसिडिक कौन है? वीकली एसिडिक जो होता है वो कहां से कहां होता है? 3.5 से 7 के बीच में, 3.5 से 7 के बीच में ए, ठीक। उसके बाद वीकली एल्कलाइन कौन है? वीक, वीक बेस कौन होता है? जो 10.5 से और 7 के बीच में हो, 7 टू 10.5 कौन है? ई, ठीक, चेक कर लीजिए। इसके बाद arrange the solution increasing order of H plus ion concentration. तो increasing order of H plus ion concentration चाहिए, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब है पीएच डिक्रीज करना चाहिए। क्या मैं सही हूं बताओ? क्योंकि pH is inversely proportional to the hydrogen ion concentration. तो हाइड्रोजन कॉन्सेंट्रेशन अगर इंक्रीजिंग ऑर्डर में चाहिए तो पीएच डिक्रीजिंग ऑर्डर में चाहिए होगा, तो पीएच डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगा दीजिए, यानी कि सबसे बड़ा, ठीक, और फिर उससे छोटा, और फिर उससे छोटा, और फिर उससे छोटा, और फिर सबसे छोटा। चेक कर लो, ये पीएच लगा दिया डिक्रीजिंग ऑर्डर में तो हाइड्रोजन आयन इंक्रीजिंग ऑर्डर में लग गया, hydrogen ion concentration increasing order में लग गया। चेक कर लो, hydrogen ion concentration increasing order में लग गया, छोटे से बड़े की तरफ, यानी कि हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन की वैल्यू सबसे कम, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, सबसे ज्यादा। चेक कर लो, सी ई डी ए बी। कोई डाउट है बताइए, कोई डाउट है? हो जाएगा, ऐसे बहुत सारे सवाल मैंने कराए हुए हैं, ठीक है ना, हो जाएगा, ठीक, ओके करेक्ट। नाउ अब आ जाएगा, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब देखिए स्टूडेंट्स, करेक्ट। नाउ अब क्वेश्चन आगे देखिए जरा, कह रहा है name the acid and base from which the following salts have formed. Okay, अब ध्यान सुनो बच्चों, हमें Acid और बेस के नाम लिखने हैं जिससे ये सॉल्ट बने हो। सुन लो, अमोनियम क्लोराइड यार मैंने अभी अभी पढ़ाया, वो मैं नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड मैंने अभी अभी पढ़ाया है। अमोनियम क्लोराइड जो है आपका किससे किससे मिलके बना हुआ है बताओ? अमोनियम हाइड्रोक्साइड से। बेस क्या हो गया? अमोनियम हाइड्रोक्साइड, और Acid कौन सा हो गया? एचसीएल। चेक कर लो, तो ये देखिए Acid हो गया एचसीएल और बेस हो गया अमोनियम हाइड्रोक्साइड। किसको बनाने के लिए? अमोनियम क्लोराइड को बनाने के लिए। किसको बनाने के लिए? अमोनियम क्लोराइड को बनाने के लिए। N H four C L, N H four, N H four C L, ammonium chloride को बनाने के लिए, ठीक। उसके बाद अब देखो सोडियम एसिटेट, तो यार बहुत बार पढ़ाया है, सोडियम एसिटेट भी देख लो फटाफट। सोडियम एसिटेट क्या होता है फॉर्मूला सोडियम एसिटेट का आपका? हम्म, यस, बच्चों ने बता भी दिया। तो सोडियम एसिटेट है आपका C H three C O O N A, ये सोडियम एसिटेट है, इसको ब्रेक करा दो।
ये आपको देगा acetate ion C S three C O O minus और साथ में देगा एन ए प्लस आयन। अब एन ए प्लस को क्या दोगे, ओ एच माइनस, तो बेस मिलेगा N A O H, sodium hydroxide. और C S three C O minus को क्या दोगे, एच प्लस, तो Acid मिलेगा आपको, एसिटिक Acid, चेक कर लो C S three C O O H. अब ये कैसा है, ऑर्गेनिक Acid है, सुबह की क्लास में बताया था, तो वीक Acid है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड एल्कली है, स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, तो स्ट्रॉन्ग बेस और वीक Acid, तो नेचर कैसा होगा, बेसिक, बेसिक होगा तो पीएच सेवन से ज्यादा होगा, क्या दिक्कत है बताइए। तो बहरहाल हमें Acid और बेस के नाम बताने थे, तो Acid हो गया एसिटिक Acid और बेस हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड। किसको बनाने के लिए, सोडियम एसिटेट सॉल्ट को बनाने के लिए, ठीक। कुछ लोग लिख रहे हैं कि लाइव नहीं है, लाइव ही चलता है भैया, लाइव ही है, लाइव चल रहा है, ठीक है, टेंशन मत लो। नेक्स्ट देखिए, आ जाइए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये टेंथ हो गया आपका, ठीक। ओके नाउ, हाँ अब लग रहा है भूल गए हो क्या भाई, भूल गए हो क्या? मैंने बोला था कि जो ह्यूमन बॉडी होती है उसकी रेंज याद करवाई थी, बोलो बोलो बोलो, मैंने बोला था एग्जाम में पूछेगा, पूछ लिया, आ जाओ। ह्यूमन बॉडी की रेंज याद कराई थी क्लास में, देखते हैं कौन से बच्चे को याद है, बताना जरा, जो बच्चे ऑनलाइन हैं यहाँ पर फटाफट ऐप पे बताइए जरा फटाफट। ह्यूमन बॉडी की पीएच की रेंज बताओ भाई, मैंने बोला था आएगा, आ गया, लो बताओ, बुक खोल के देख रहा है, बताओ। हाँ सेवन नहीं, गलत बता रहे हो आप, गलत बता रहे हो, सही सही बताओ। यस यस, सेवन पॉइंट जीरो से seven point eight, yes NCERT follow करेंगे, कोई सैंपल पेपर नहीं फॉलो करिए सॉल्ट, ना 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 ना, बताया है जब भी डेटा की बात आएगी भैया एनसीईआरटी वाला ही लिखिएगा। देखो गलत बता रहे हो यार, है ना, इधर उधर से मत पढ़ो। एन जब भी न्यूमेरिकल वैल्यू की बात आए Acid बेस और सॉल्ट में या किसी भी चैप्टर में, और कलर की बात आए तो भैया एनसीईआरटी जिंदाबाद, चाहे गलत लिखा हो, लिखना वही है। तो सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट नहीं है, बताइए क्यों भाई, भूल गए हो क्या, भूल गए हो क्या, कहाँ गई एनसीईआरटी बुक, ये देखिए इधर, अगर मैं सही हूं तो चेक कर लीजिए क्या लिखा हुआ है, our body works within the pH of seven point zero to seven point eight, ठीक है। तो आप गूगल सर्च मत करिए प्लीज, गूगल सर्च मत, गूगल सर्च मत करिए, ओके करेक्ट, हम्म ओके करेक्ट। तो ये चीज है, गूगल वूगल के चक्कर मत पढ़ना, एनसीईआरटी के चक्कर में पढ़ो। तो our body works within the range of seven point zero to seven point eight, पूछ लिया ना, यही तो बताया था आपको कि पूछेगा एग्जाम में, लो आ गया भैया, आपके एग्जाम का ही क्वेश्चन है ये, चेक कर लो, ठीक, दो हज़ार बारह में भी आया है। नाउ अब देखो जरा, कह रहा है explain how antacid give relief from acidity, write the name of one such antacid. तो बच्चों एंटा Acid क्या होता है बताओ, जब हम, हमारा डाइजेशन इनडाइजेशन होता है तो बहुत ज्यादा मात्रा में एचसीएल निकलता है, जिससे हमें इरिटेशन और पेन होता है, तो यार एंटा Acid लोगे तो एंटा Acid क्या होता है, बेसिक इन नेचर होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ले लीजिए।
मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ले लीजिए, हाँ बेकिंग सोडा ले लीजिए, N N H H C O three, कुछ भी ले लीजिए, ठीक। तो ये चीज़ है, ठीक है ना। अब यदि आप चाहें तो इसका आंसर आप देख सकते हैं भाई, जल्दी से आप पहले फटाफट इसका आंसर देख लीजिए, एक बार भाई पढ़ लो तो तुम्हें थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। यहाँ पर आ जाओ, पढ़ लो जरा जल्दी से, मैं एक सेकंड का टाइम दे रहा हूँ। पीएच रेंज बॉडी की 7.0 से 7.8, और जरा यहां से यहां तक का आंसर पढ़िए जरा, यहां से यहां तक का जरा आंसर पढ़िए। और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ही तुम्हारा एंटा Acid है, जो कि क्या होता है आपका MgOH का होल ट्वाइस होता है, ठीक है। एक्वस मतलब पानी के साथ सॉल्यूशन बना के पी लीजिए बढ़िया से। और दूसरा क्या है आपका, चाहो तो भैया दूसरा भी यूज कर सकते हो, अगर बेकिंग सोडा आपके घर में अवेलेबल है, बेकिंग सोडा अगर आपके घर में अवेलेबल है तो बेकिंग सोडा थोड़ा सा पानी में मिला के पी जाइए, क्या दिक्कत है। तो बेकिंग सोडा NaHCO3, ठीक। तो basic in nature, basic in nature, तो जो Acid बना है उसको काउंटर कर देगा यार, नलीफाई कर देगा, न्यूट्रलाइज कर देगा, ठीक है। ये जरा पढ़ लो भैया, ये आंसर फटाफट पढ़ लो, फटाफट आंसर स्टूडेंट्स पढ़िए। ओके हो जाएगा, हो गया, हो गया, आगे बढ़े, चलो आ जाओ फटाफट, हो गया, आगे बढ़ जाओ। अब देखो जरा, एक बात बताओ, वो आपसे ये कह रहा है, अच्छा जरा बताना जरा, देखते हैं आपको क्या याद है। बताइए, जो फ्रेश मिल्क होता है, जो फ्रेश मिल्क होता है उसका पीएच कितना होता है बताइए। एग्जाम्पलर में एक क्वेश्चन में दिया हुआ था, मैंने आपको याद कराया, देखते किसको याद है। फ्रेश मिल्क का पीएच कितना होता है, बोलो बोलो बोलो। 6 होता है, यस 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 यस, याद भी है, ठीक है। अब तो पीएच होता है भैया फ्रेश मिल्क का कितना, जो फ्रेश मिल्क होता है उसका पीएच कितना होता है, 6, फ्रेश मिल्क का, ठीक। अब सुनो, उसने आपसे बोला कि कोई मिल्क मैन है, यानी कि दूध वाला है, तो दूध वाला क्या करता है, दूध वाला क्या करता है, कहाँ गया सवाल देखिए जरा। How will the pH of fresh, fresh milk will change when it turns to curd. हाँ, जब वो कर्ड में चेंज होता है तो इसका पीएच क्या होगा, इसका पीएच डिक्रीज करेगा। दही जब बनती है तो दही में क्या होता है, लैक्टिक Acid, तो पीएच विल डिक्रीज, है ना, पीएच विल डिक्रीज. अगर आप इतना लिख दोगे तब भी आपको आंसर मिल जाएगा, due to the formation of lactic acid, due to the formation of lactic acid, ठीक। अब सुनिए ध्यान से, यानी कि पीएच 6 से लेस हो जाएगा, पीएच 6 से लेस हो जाता है जब कर्ड बन जाता है, ये हो गया। अब सुनो, उसने बोला a milk man adds a very small amount of baking soda. हाँ, मिल्क मैन ने फ्रेश मिल्क में जैसे ही वो दूध निकाला, गाय का उसने दूध निकाला, तो उसने थोड़ा उसमें बेकिंग सोडा डाल दिया। क्यों डाल दिया, ध्यान सुनो भाई, दूध वाला बेचारा सुबह निकलेगा और दोपहर तक बेचता है, दोपहर 12 बजे तक, दोपहर तक वो दूध दे के आएगा सबको, है ना। तो जब दूध दे के जाएगा तो दोपहर तक उसमें अगर लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया आ गया होगा तो वो रिप्रोडक्शन करेगा और लैक्टिक Acid बनाएगा। तो लैक्टिक Acid को काउंटर कर दो, लैक्टिक Acid को काउंटर करो, तो कैसे काउंटर करोगे, बेस की हेल्प से। तो पहले से ही बेस डाल देता है, पहले से ही बेस डाल देता है, ठीक है। हाँ, ज्यादा देर तक यस यस यूज कर सकते हो, यस यस, ज्यादा देर तक उसे न्यूट्रल के आसपास रख सकते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। यानी कि दूध खराब नहीं होगा, उसमें लैक्टिक Acid नहीं बनेगा, क्योंकि लैक्टिक Acid को बनाने वाले एंजाइम्स जो होते हैं उसको वो एक्टिवेट नहीं होने देता बेसिक मीडियम। सीधे शब्दों में बोलें तो लैक्टिक Acid बन ही नहीं पाएगा, बनेगा बाद में बनेगा, जब सारा का सारा बेकिंग सोडा आपका न्यूट्रलाइज हो जाएगा तब लैक्टिक Acid बनेगा, तब तक वो दूध दूध बेच के निकल जाएगा और लोग उसको गर्म कर लेंगे, तो जो भी समझ गए होगे यार, हाई टेम्परेचर पे बैक्टीरिया मर जाएगा बाद में, ओके छोड़ो, तो ये correct. Now next is mention the nature of, अच्छा ये छोड़ो आप, पहले आप इसका थोड़ा आंसर पढ़ोगे क्या, सेकंड का और थर्ड का, है ना, सेकंड और थर्ड का आंसर पढ़ लीजिए। यहाँ पर आइए, ये लो भैया पढ़ लो तो तुम्हें थोड़ा सुकून आ जाएगा, है ना। यहाँ पे देखो जरा, सेकंड का पढ़िए, थर्ड पढ़िए फटाफट, एक मैं आपको दो मिनट का वेट देता हूँ, वेट करता हूँ। यहाँ से यहाँ तक पढ़ना है, कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, यस और नो, जल्दी बोलो। हो गया हो गया हो गया, पढ़ लिया। पढ़ने का मतलब है पढ़ना है, पढ़ लिया, ओके करेक्ट गुड। नाउ अब देखिए फिर से यार वही कहानी टूथपेस्ट वाली सुबह की, हम्म, ये लो भैया देख लो, अब मैं इसको क्या ही बताऊं तुम्हें, है ना, टूथपेस्ट की कहानी है। Mention the nature of the toothpaste, toothpaste का नेचर बेसिक होता है, how they prevent the tooth decay, नहीं बताऊंगा, हो जाएगा, नहीं बताऊंगा, ठीक। सुबह की क्लास में हुआ है, दस बार तो करा चुका हूं, ठीक। अब देखो जरा, अब देखो जरा ध्यान से स्टूडेंट्स, है ना, ये सवाल नंबर बारह देखिए, ट्वेल्थ कह रहा write the balance chemical equation only of the following properties of an acid when an acid react with metal. लो भैया यही तो, अरे अरे सुनो सुनो, सुबह की क्लास में यही तो कराया था आपको, Acid की तीन प्रॉपर्टी बताई थी, है ना, क्या क्या प्रॉपर्टी थी बताओ Acid की। Acid रिएक्ट करेगा किसके साथ, मेटल के साथ, तो हाइड्रोजन देगा, ठीक। उसके बाद Acid देगा बेस के साथ, नहीं ये वाला Acid बेस रिएक्शन होगी तो न्यूट्रलाइजेशन हो गई। और एक बताया था कि मेटल के कार्बोनेट या मेटल के हाइड्रोजन कार्बोनेट से करा दो, याद है, मेटल के कार्बोनेट या मेटल के हाइड्रोजन कार्बोनेट से करा दो। तो ये देखो Acid को मेटल के हाइड्रोजन कार्बोनेट से करा दिया तो यार सी ओ टू गैस निकल जाएगी और सॉल्ट और वाटर तो बनेगा ही बनेगा। बताइए कोई समस्या है? ए बी सी को पढ़िए और यहां आंसर देखिए, बताइए कोई डाउट। अच्छा, इन्होंने हमें मेटल बाइकार्बोनेट से कराने के लिए बोला था, बाइकार्बोनेट का मतलब है हाइड्रोजन कार्बोनेट, यानी कि H C O three minus होना चाहिए, तो N A H C O three से कराना है। बाइकार्बोनेट को ही तो हाइड्रोजन कार्बोनेट बोलते हैं, ठीक। जल्दीबाजी में कार्बोनेट मत पढ़ लीजिएगा एग्जाम में, उसने बाइकार्बोनेट बोला है तो बाइकार्बोनेट ही लीजिएगा, N A two C O three से मत करा देना। यहाँ उसने प्रॉपर्टी पूछी नहीं है, उसने प्रॉपर्टी बताई है, कह रहा है ये वाली रिएक्शन कराओ, ठीक। अच्छा, इसके बाद अब आ जाओ भाई जरा, करा ही लोगे है ना, यही तो हमने सुबह भी पढ़ा था। अब देखो जरा क्या कह रहा है, कह रहा है three solution A B C has pH this this respectively, ठीक है। तो ए का पीएच कितना है, ए का पीएच है फाइव, ठीक, और बी सॉल्यूशन का पीएच कितना है आपका एट, और सी सॉल्यूशन का पीएच कितना है आपका, सी सॉल्यूशन का पीएच कितना है आपका टेन, ठीक है। उसके बाद कह रहा है amongst the three which solution has maximum hydrogen ion concentration. बताओ भाई मैक्सिमम हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन किसके होंगे, बोलो बोलो बोलो, जिसका पीएच सबसे कम होगा, ए का। तो ए का हो गया मैक्सिमम हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन, तो मैं लिख देना हूं मैक्स एच प्लस को मैं स्क्वायर ब्रैकेट में लिख रहा हूं, इसका मतलब मैंने मॉर्निंग में बताया था आपको हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन, ठीक। उसके बाद क्या कह रहा है, classify the nature of three solutions as acidic और बेसिक, ठीक है। तो ध्यान सुनो, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। इसमें बी और सी का पीएच सेवन से ज्यादा है तो बी और सी तो बेसिक हो गए, बी और सी तो हो गए क्या बेसिक, क्या मैं सही हूं, चेक कर लो। बी और सी दोनों बेसिक में जाएँगे और एसिडिक में केवल क्या जाएगा, एसिडिक में केवल क्या जाएगा, A, A is acidic only, A जाएगा एसिडिक में। चेक कर लीजिए, A has the maximum hydrogen ion concentration, A is acidic and B and C are basic in nature. बोलो बोलो बोलो, हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा, चेक कर लो, ओके चेक कर लो। नेक्स्ट आ जाइए फटाफट, नेक्स्ट आ जाइए। नाउ आ जाओ भाई। हाँ सॉल्ट याद है, भूल गए वो क्या? अरे सॉल्ट याद है भाई, सॉल्ट याद है, सॉल्ट नहीं याद है क्या? इधर आओ जरा फटाफट, कहाँ गया? हम्म, इधर आओ। कॉमन सॉल्ट से पहला याद है, बताओ, chlor alkali process, sodium hydroxide बनाया था, बोलो बोलो बोलो, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाया था, बोलो, यस। सोडियम हाइड्रोक्साइड कहाँ मिला था, बोलो बोलो बोलो, क्लोर एल्कली प्रोसेस में, जल्दी से बताएँ। क्लोरीन गैस निकलती थी और ये आपका जो है हाइड्रोजन कहाँ मिलता था, कैथोड पे कि एनोड पे? बोल, देखते किसको याद है, पूरा ट्रिक सब बताया हुआ है, बताइए कैथोड पे कि एनोड पे, बोलो बोलो बोलो। हाइड्रोजन गैस कैथोड पे कि एनोड पे? यस कैथोड, क्योंकि एच लगा हुआ है, कैथोड में भी एच है और यहाँ पे भी एच है, तो कैथोड पे। ये ट्रिक बताई थी आपको याद करने की। और सोडियम हाइड्रोक्साइड में भी एच लगा हुआ है भैया, तो ये भी नियर द कैथोड इसका सॉल्यूशन मिलता है, नियर द कैथोड इसका सॉल्यूशन मिलता है। तो बचा क्या, क्लोरीन, तो बचा क्लोरीन, तो एनोड पे मिल जाएगा यार, क्या दिक्कत है, ठीक। उसके बाद ये हो गई थी आपकी पहली बात। उसके बाद क्या बताया था यहाँ, ये वाला डायग्राम था क्लोर एल्कली प्रोसेस, भैया फटाफट जल्दी से देख लो, ठीक। हाइड्रोजन का यूज फ्यूल, मार्जरिन, मार्जरिन मतलब नकली मक्खन बनाने में, अमोनिया और फर्टिलाइजर बनाने में। सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज कहाँ होता था, सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज कहाँ होता था, डीग्रीसिंग ऑफ मेटल, सोप और detergent, paper making, artificial fibres. उसके बाद क्लोरीन का यूज कहाँ होता था, याद करिए, water treatment, swimming pool, PVC, disinfectant, chlorofluorocarbon and pesticides, ठीक। ये डायग्राम तैयार करने के लिए बोला था, सभी लोगों ने कर लिया होगा। ये आपका पहला सॉल्ट में पहला एग्जाम्पल था, एनएओएच को बनाना, ठीक, एनएओएच को बनाना, ठीक, एनएओएच को हमने बनाया था, ठीक है। अच्छा अब सुनो, एक बात बताऊँ, एक बात बताऊँ, सुनो <laughs> एक बात बताऊँ, सुनो, सुनो ध्यान से सुनो। पता है आपको मैं बताना चाहता हूँ, तो ध्यान से सुनिए। एग्जाम्पलर क्या कहता है, सुनो, एनसीईआरटी का ही तो भाई है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्या कहता है, सुनो, उसने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को सॉल्ट बोल दिया भैया, ऐसा क्यों? बोलो बोलो बोलो।
<laughs> उसने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को सॉल्ट बोल दिया। अब सुनो, तुम पता है, तुम बोलोगे सर ये तो बेस है। हाँ भाई बेस है, बेस है, मैं मना नहीं कर रहा हूं, ये बेस है। यार बेस का मतलब क्या होता है? क्या बेस सॉल्ट नहीं हो सकता है? बोलो, क्या बेस सॉल्ट नहीं हो सकता है? बेस वो होता है जो Acid से रिएक्ट कर जाए यार। <laughs> सुनो, बेस वो होता है जो Acid से रिएक्ट कर जाए। तो यार ये बेस इसलिए क्योंकि ये Acid से रिएक्ट कर जाएगा, लेकिन क्या ये सॉल्ट हो सकता है? सॉल्ट का डेफिनेशन क्या था बताओ, बोलो बोलो बोलो। हाँ basic salt, yes this is basic salt. यार ये बेसिक सॉल्ट है। अब बच्चा बोलेगा सर सॉल्ट क्यों, सॉल्ट क्यों? तो भैया सॉल्ट कैसे बनता था? बोलो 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 फटाफट, सॉल्ट कैसे बनता था? अरे सॉल्ट बनता था Acid, Acid और बेस की रिएक्शन से सॉल्ट बनता था। और क्या आपको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाना नहीं सिखाया मैंने? बताइए, पानी में आप क्या लाइम को नहीं मिला दोगे? बेस में आप लाइम लेते थे, कैल्शियम ऑक्साइड भूल गए हो क्या? और Acid में क्या लोगे? ओहो ये क्या हो गया, सुनो, अरे पानी ले लो। अब बोलेगा पानी तो न्यूट्रल होता है, Class 10 तक होता है बस वो, लेकिन पानी is very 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 weak acid. Write down in your copy आपकी नॉलेज के लिए, क्योंकि आप एग्जाम्पलर पढ़ोगे तो आपको समस्या आएगी। ये वेरी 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 और वेरी वेरी वीक Acid है, ठीक। अब बताओ, आ जाओ यहां पर। तो अब वेरी वेरी वीक Acid क्या लिया तुमने? पानी। तो यार कैल्शियम हाइड्रोक्साइड नहीं बन गया था। अब मैं वो सब नहीं दिखा रहा हूं आपको क्या क्या है, ये सब आपको पता है। तो भैया क्या बताओ, बेस ने Acid के साथ रिएक्शन नहीं किया, क्या सॉल्ट नहीं बना? क्या सॉल्ट नहीं बना? और Acid तुमने पानी लिया है जो कि वेरी वेरी वीक Acid है, और बेस तुम्हारा कैसा है यहाँ? मतलब अब पानी तो इतना वीक Acid हो गया, समझो पानी तो इतना वीक Acid हो गया कि यार बेस डोमिनेट कर जाएगा, ठीक। तो ये बेस डोमिनेटिंग नेचर का है, तो यार सॉल्ट कैसा बनेगा? बेसिक नहीं बनेगा? बताओ, पानी जब very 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 weak weak base है तो बेस डोमिनेट नहीं करेगा, बेस यहां पे प्रभावी है तो नेचर कैसा आएगा? अब समझे कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को उन्होंने सॉल्ट क्यों लिखा? बोलो, लिखा मतलब समझो यदि कहीं पे हाइड्रोक्साइड लिखा हो और उसको अगर वो सॉल्ट बोल दे तो बुरा मत मान जाना, समझ गए? इसीलिए क्लोर एल्कली प्रोसेस में उसने कहा अब हम सॉल्ट बनाना सीखेंगे, तो यार सोडियम हाइड्रोक्साइड भी होता होगा सॉल्ट, हम क्या करें, होता होगा सॉल्ट, क्या दिक्कत हो गई तुम्हें बताओ? हाँ क्या दिक्कत हो गई, सॉल्ट होता होगा कोई, ठीक। अब हम डिटेल में नहीं जा रहे हैं, नहीं बहुत डिटेल में चले जाएंगे, छोड़ो, बस मैंने ये बात बता दी कि इसको सॉल्ट उसने क्यों बोला, ठीक। अब आ जाओ जरा, तो ये पहला सॉल्ट था, ठीक, ये पहला सॉल्ट था। इधर आओ भैया, दूसरा, क्या ब्लीचिंग पाउडर भूल गए हो क्या? Bleaching powder dry slaked lime था, सूखा हुआ slaked lime, chlorine gas pass करा दोगे, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बन जाएगा, यही ब्लीचिंग पाउडर है, पानी हो गया बाहर।
ठीक, उसके बाद यहां पर आ जाइए जरा, क्या आपने ब्लीचिंग पाउडर के यूज नहीं पढ़े हुए? बताइए। लाइनन और कॉटन इंडस्ट्री में लाइनन के जो कपड़े होते हैं, कॉटन के जो कपड़े होते हैं, उसको हम कलर उसका उड़ाने के लिए करते हैं, है ना, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में उसको ब्लीच करने के लिए, और, और पेपर इंडस्ट्री में जो वुड पल्प होता है उसका कलर उड़ाने के लिए करते हैं, पेपर को साफ करने के लिए मैंने आपको बताया था। उसके बाद जो कपड़े धोते हो लॉन्ड्री में तो उसमें कोई दाग वाग लग गया उसको ब्लीच कर सकते हो। उसके बाद as an oxidising agent in many chemical industries. उसके बाद जो पानी होता है उसको जम से फ्री करने के लिए कैल्शियम ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते हो। ठीक, इसके बाद क्या बेकिंग सोडा नहीं पढ़ा है? बताइए। बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा क्या था बताओ? NaHCO3। ठीक, तो क्लोर एल्कली प्रोसेस के दोनों इसमें यूज करते थे, क्लास में पढ़ाया हुआ है, क्लोर एल्कली प्रोसेस के, ठीक है, दोनों इसमें यूज करते थे, ये दोनों तो आ ही जाएंगे साथ में। अब देखो कार्बोनेट लग गया इसलिए CO2 डालोगे, और प्रोडक्ट में मैंने बताया था अमोनियम क्लोराइड भी बनता है इसलिए अमोनिया गैस भी डालोगे। लो चेक कर लो यार, याद करने का तरीका है। ठीक, तो ये बेकिंग सोडा बन गया आपका। और बेकिंग सोडा का हीटिंग इफेक्ट नहीं याद है, सोडियम कार्बोनेट बनता है, CO2 gas निकल जाएगी, पानी बन जाएगा, चेक कर लो, उधर टू लगा दो, बैलेंस हो जाएगा। और इसी बेकिंग सोडा को जब हम किसके साथ मिला देते थे, edible, edible acid, tartaric acid के साथ, टार्टरिक Acid टेमेरिंड से मिलता है, इमली से। ये देखिए, तो ये रिएक्शन नहीं होती थी, सोडियम का सॉल्ट बनता था जो कि प्लीजेंट होता था, खाने में अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, ठीक है ना, और CO2 gas निकलती जिसकी वजह से केक फ्लफी हो जाता था, ठीक, स्पॉन्जी हो जाता था। उसके बाद फिर यस, फिर आपका fire extinguisher, soda fire extinguisher पढ़ाया था, ये सब आपको याद होगा। उसके बाद बस ऐसे ही रिवाइज करा रहा हूं क्योंकि सॉल्ट स्टार्ट होने जा रहा है। वॉशिंग सोडा क्या होता था आपका, जब आप रिक्रिस्टलाइजेशन कराते थे किसका, सोडियम कार्बोनेट का, तो सोडियम कार्बोनेट का जब रिक्रिस्टलाइजेशन कराते थे, चेक कर लीजिए, तो Na2CO3.10H2O sodium carbonate decahydrate बनता था, ठीक, डेका मतलब टेन, टेन वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन लगे हुए हैं। क्या ये वेट है, क्या ये वेट है? नहीं, ये वेट नहीं है, ये मैंने पढ़ाया था क्लास में, वेट नहीं है, ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है जो कि उसको क्या देते हैं, shape and colour, shape and colour, ये व्हाइट कलर का होता है, ठीक। अब उसके बाद क्या बताया था मैंने आपको, बताइए कि जो वॉशिंग सोडा होता है या सोडियम कार्बोनेट, ग्लास में, सोप, सोप तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पेपर इंडस्ट्री में। उसके बाद बोरेक्स बहुत इंपॉर्टेंट था बोरेक्स में, और उसके बाद बोरेक्स क्या एक तरीके का सॉल्ट है सोडियम का, ठीक। उसके बाद परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर याद आ गया, बताओ याद आ गया, ठीक। सोडियम कार्बोनेट यानी कि वॉशिंग सोडा जो है आपका सोडियम कार्बोनेट Na2CO3.10H2O, यहां यहां यूज करते हैं, बताओ। फिर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन की पूरी कहानी बताइए, पीओपी में आ जाओ भैया। तो पीओपी में दो ही रिएक्शन थी आपकी, एक तो आप क्या करोगे, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट को अगर गर्म करोगे कितने टेम्परेचर पे, 373 केल्विन पे, कहां गया, यस। अब देखो अभी फटाफट सॉल्ट उड़ा देंगे, ये देखो कैल्शियम सल्फेट है ना, और डॉट टू एस टू ओ, इसको 373 केल्विन पे, या फिर आप क्या बोलोगे 100 डिग्री सेल्सियस पे गर्म किया था, तो क्या क्या बना था प्रोडक्ट में बताइए, यहां बना दे रहा हूं, नीचे बना दे रहा हूं, वहां जगह नहीं। Calcium sulphate hemihydrate half H two O, और साथ में क्या बना था, one and half water molecule बने थे, चेक कर लो, ठीक। और यही क्या था तुम्हारा, पीओपी था, यही था पीओपी। और पीओपी में अगर मॉइस्चर लग जाए या पानी उसको कहीं से मिल जाए, तो ये पीओपी में अगर पानी कहीं से मिल जाए तो वापस से क्या बनेगा आपका, हार्ड सॉलिड मास, जिसको हम जिप्सम बोलते हैं, ठीक, चेक कर लीजिए, ठीक। और क्या बताया था आपको, एक बात बहुत इंपॉर्टेंट मैंने बताई थी कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो आपका ब्लीचिंग पाउडर था, नेचर बताओ इसका क्या होता था, बेसिक या एसिडिक? बेसिक होता था, ठीक, ये आपका बेसिक होता था, ठीक, याद है, ठीक। उसके बाद एक खास बात मैंने आपको बताई थी, यहां पर देखिए जरा, पीओपी का, पीओपी का फॉर्मूला हेमीहाइड्रेट क्यों होता है, ये देखिए, calcium sulphate half water molecule hemihydrate क्यों है, ये भी क्लास में पढ़ाया हुआ है, क्योंकि ये रीजन लिखा हुआ है, two formula unit of calcium sulphate, ठीक है, इधर एक कैल्शियम सल्फेट है, एक इधर है, और बीच में बेचारा पानी फंस गया, बीच में पानी फंस गया, तो एक पानी के मॉलिक्यूल को two formula unit, two formula unit, two C A S O four share करते हैं, चेक कर लो। इसलिए एक कैल्शियम सल्फेट यूनिट के पास कितना जाता है, हाफ वाटर, इसलिए क्या है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, ठीक, करेक्ट। तो ये चीज हो गया। नाउ बस हो गया, तो आ जाओ भाई, यहां पर क्या दिक्कत है, अब आ जाओ, सवाल देखो बोर्ड एग्जामिनेशन के फटाफट, चलिए आ जाइए फटाफट। सवाल नंबर पहला, why does bleaching powder smell strongly of strongly of chlorine and does not dissolve completely in water. अब देखिए जरा ध्यान से, बस अब ये देखो, ये ना, ये वैसे ये डीडीई कोई ये आपका सीबीएसई का पेपर तो नहीं है, लेकिन हाँ सवाल ऐसे ही आ गया, ये आएगा नहीं मेरे ख्याल से, बट फिर भी आप देख लो। कह रहा why does bleaching powder smell strongly, है ना, अब इसकी रिएक्शन एक्शन नहीं, बस आप ये समझो कि अगर आप ब्लीचिंग पाउडर को रख दोगे C A O C L two को, अगर आप इस तरीके से खुला छोड़ दोगे तो क्या होगा, ये कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन कर लेगा, एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड से रिएक्शन कर लेगा और क्या बनाएगा, अब बताओ, चलो देखते हैं आपके मन में क्या आता है। इधर देखो कैल्शियम है, C A O C L two, calcium है और कार्बन डाइऑक्साइड है, तो जब भी कार्बन डाइऑक्साइड होता है तो मेटल का क्या बनता है, मेटल का क्या बनता है, अगर कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्टेंट साइड में है, ये एटमॉस्फेयर से मिल रहा है, ये एटमॉस्फेयर से मिल रहा है, ये एटमॉस्फेयर से मिल रहा है, एटीएम का मतलब एटमॉस्फेयर से मिल रहा है, ठीक। तो बताओ जब भी CO2 होता है तो कैल्शियम का क्या बन जाएगा, कार्बोनेट, बिल्कुल सही है, तो कैल्शियम का कार्बोनेट का फॉर्मूला हो गया सी ए सी ओ थ्री, ठीक। और सुनिए, शायद मैंने आपको क्लास में, मेन क्लास में बताया था, यहाँ नहीं, ये क्लोरीन गैस को ट्रैप करने का तरीका होता है, ठीक है। क्लोरीन गैस को स्टोर करना बहुत मुश्किल होता है, तो क्लोरीन गैस, गैस को स्टोर करने का एक ये तरीका है कि ब्लीचिंग पाउडर बना दो, ठीक, तो वो गैस उसी में ट्रैप हो जाएगी, लेकिन जैसे ही CO2 से रिएक्शन करेगा तो गैस बाहर निकल जाएगी, ये लो Cl2 gas, chlorine, खत्म कहानी।
अब ये रिएक्शन आपको नहीं लिखनी, लेकिन ये कहानी आपको लिखनी। अब यहाँ से यहाँ तक आप पढ़ लीजिए। इसलिए क्लोरीन की स्मेल आती, क्लोरीन गैस की स्मेल बहुत बहुत ही आ, क्या कहते हैं, बहुत ही स्ट्रांग होती है। आपने कभी ना कभी आ, कहीं आ, जो आ, कहीं अगर जैसे आपने देखा होगा कहीं आ, जो टॉयलेट्स वगैरह साफ होते रहते हैं तो वहाँ ब्लीचिंग पाउडर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो उसकी स्मेल अजीब सी होती है, क्योंकि ब्लीचिंग पाउडर को जब यूज़ किया जाता होगा तो क्लोरीन गैस की वहाँ स्मेल आना शुरू हो जाएगी, ठीक है ना, बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल होती। ओके, है कॉन्फिडेंस? बताइए जो बच्चे हैं ऑनलाइन, है कॉन्फिडेंस? हो जाएगा? बोलो बोलो बोलो, आंसर लिख लोगे? मान लो घुमा फिरा आ गया कभी आंसर क्वेश्चन। यस यस, तो बस ऐसे एक बार देखना चाहिए आपको इस क्वेश्चन को, और कौन सी बात हो गई इसमें। इधर आइए फटाफट। हाँ भाई, जरा यहाँ पर आओगे क्या आप? देखो कह रहा व्हाट इज ब्लीचिंग पाउडर, कह रहा भैया ब्लीचिंग पाउडर क्या है, तो उनको बता दो ब्लीचिंग पाउडर क्या है, तो रिएक्शन करके दिखाओगे यार, क्या दिक्कत है। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड ब्लीचिंग पाउडर है, ठीक है ना। तो bleaching powder is nothing, it is calcium oxychloride. तो यही तो है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। और कैसे बनता है चेक कर लो, ये बनता है ड्राई स्लेक लाइम। भूल गए हो क्या? अरे ड्राई होता है slaked lime, calcium hydroxide aqueous मत कर देना भाई, एक्वस मत कर देना। ये क्या है? ड्राई स्लेक्ड लाइम। अच्छा सुनो एक चीज और पता है, अगर तुम एक्वस भी कर दोगे ना तब भी बनेगा ये। मिला लो पानी, पानी तुम्हारा कुछ बिगाड़ थोड़ी ना देगा भाई, पानी तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं देगा, बन जाएगा तब भी यार। थोड़ा सूखा नहीं बनेगा, वेट बनेगा, थोड़ा गीला बनेगा, मॉइस्चर हो जाएगा उसमें, और कोई बात नहीं। सूखा पाउडर चाहिए, ब्लीचिंग पाउडर सूखा सूखा चाहिए एकदम अगर, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ड्राई स्लेक ले लेना, dry slaked dry dry slaked lime ले लेना और क्लोरीन गैस पास करा देना, तो सूखा हुआ पाउडर मिलेगा यार। सूखा ही पाउडर तो चाहिए मुझे, है ना, ठीक ठीक है। अगर तुम पानी डाल दोगे थोड़ा, मतलब इसको एक्वस ले लोगे तब भी बनेगा। एग्जाम्पलर कहता है, एग्जाम्पलर उठा के देखोगे तो उसने एक्वस लिखा है आंसर शीट में पीछे, तो यार एक्वस लिख लोगे अगर, मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक्वस हो गया, मतलब पानी मिला दिया तो क्या ही दिक्कत है यार, पाउडर थोड़ा गीला मिलेगा बस, और क्या। अरे पाउडर गीला नहीं पता तुम्हें, थोड़ा पानी होगा उसमें, और क्या, थोड़ा मॉइस्चर मतलब पानी हो जाएगा, क्या दिक्कत हो गई भाई। <laughs> तुम्हें सूखा पाउडर चाहिए, ठीक है। तो तुम क्या करोगे, जो एनसीईआरटी में लिखा है वो फॉलो करोगे। ड्राई स्लेक लाइम के ऊपर क्लोरीन गैस पास कराओगे तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनेगा, और ध्यान से चेक कर लो वाटर बाहर निकल जाएगा, क्लास में पढ़ाया हुआ है। अब आगे पढ़ लीजिए, ठीक है। कहाँ गया, कह रहा है कि हाउ इट इज प्रिपेयर्ड, तो ये प्रिपरेशन है इसकी। कह रहा है list two uses of bleaching powder, तो भैया ब्लीचिंग पाउडर के यूज अभी तो पढ़ाए थे यार, कॉटन और लाइनन टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कॉटन के जो कपड़े होते हैं और लाइनन के जो कपड़े होते हैं उसका शेड उड़ाने के लिए, उसको बढ़िया से समझ रहे हो ना, ब्लीच करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, ब्लीचिंग पाउडर। एक तो ये हो गया, और दूसरा वुड पल्प पेपर इंडस्ट्री में, क्या सही हूं मैं, पेपर बनाने की इंडस्ट्री में जो वुड पल्प होता है, लकड़ी की जो छाल होती है भाई, लकड़ी की जो छाल होती है जो कि कागज बनाने में यूज करी जाती होगी, लकड़ी की छाल नहीं देखी आपने, पेड़ की जो छाल होती है, वुड पल्प जो होते हैं, है ना, ठीक है, तो वो थोड़े से ब्राउन कलर के होते हैं, उसका रंग उड़ाने के लिए, नहीं तो कागज थोड़ा गंदा दिखाई पड़ेगा, उसमें येलोइश वो आएगा, है ना, कलर, तो उसका कलर उड़ाने के लिए हम क्या करते हैं, ब्लीचिंग पाउडर, ठीक है। तो यार चेक कर लो, और, और बताओ ड्रिंकिंग वाटर में एज अ डिसइंफेक्टेंट इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सब कहानियां हैं, अभी तो बताई थी, पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए।
ठीक, और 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 बताओ, और बताओ, बहुत सारी केमिकल इंडस्ट्रीज में इसको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे यूज किया जाता है, बताइए क्यों भाई? ब्लीचिंग, ब्लीचिंग पाउडर को as a oxidising agent use किया जाता है, ये, ये कैसे भूल गए, ये भी तो होता है। नंबर तीन यदि आप चाहें तो, ठीक है, oxidising agent, oxidising agent in many chemical industries, in many chemical industries, okay, oxidising agent है, बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है in many chemical industries, okay correct, तो ये चीज है। नाउ आ जाइए, अब बताओ भैया सवाल देख लो यार, क्या ही बता दूं। बेकिंग पाउडर क्या होता है पूछ लिया भैया इन्होंने, बेकिंग सोडा नहीं है, बेकिंग पाउडर है। तो बेकिंग पाउडर किसका किसका मिक्सचर होता है? बेकिंग पाउडर पता है आपको किसका किसका मिक्सचर होता है? बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और edible tartaric acid, edible acid like tartaric और एनी अदर Acid, ओके। तो baking powder is the mixture of sodium hydrogen carbonate, है ना, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का मतलब है baking soda, NaHCO3, sodium hydrogen carbonate को ही वो NaHCO3 बोल रहा है, यही बेकिंग सोडा है, यही क्या है, बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा को यदि आप एडिबल टार्टरिक Acid के साथ मिला देंगे, करेक्ट, तो आपका क्या बन जाएगा, बेकिंग पाउडर बन जाएगा। How does it make the cake soft and spongy? तो जब आप हीट करोगे तो कौन सी गैस निकलेगी, CO2। CO2 gas निकलने की वजह से कैसा हो जाता है ये केक, सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी हो जाता है। और जो सोडियम का सॉल्ट बनता है, जो सोडियम का सॉल्ट बनता है, जो सोडियम का सॉल्ट बनता है वो प्लीजेंट टेस्ट का होता है, अच्छा लगने वाला टेस्ट उसका होता है। बहुत अच्छा आंसर है नहीं है, यदि आपको अच्छा आंसर चाहिए तो आप प्लीज एनसीईआरटी फॉलो करें स्टूडेंट्स, ठीक, जो कि मैं आपको पढ़ा चुका हूं। बताइए ये सब कहानियां पता है? ये देखिए, ये दोनों, ये टार्टरिक Acid से आया H प्लस आयन और ये बेकिंग सोडा, दोनों का मिक्सचर, ये बेकिंग पाउडर हो गया। जैसे ही गर्म करोगे तो सोडियम सॉल्ट ऑफ Acid मिलेगा, इसका प्लीजेंट टेस्ट होता है। और ये टार्टरिक Acid क्या करता है, जितना भी सोडियम कार्बोनेट अगर बनेगा तो उसको न्यूट्रलाइज करेगा। चेक कर लो, Na2CO3 को ये H प्लस क्या करता है, H प्लस कहां से आया, टार्टरिक से, तो ये H प्लस क्या करेगा इस Na2CO3 को, Na2CO3 की वजह से टेस्ट कैसा होता है, बिटर, उसको क्या करेगा ये न्यूट्रलाइज करेगा। ठीक, बताइए जो बच्चे ऑनलाइन है यहाँ पर हैं, कॉन्फिडेंस हो, कॉन्फिडेंट हो, बताओ हो जाएगा, हो जाएगा। उनका आंसर मत देखिए, बहुत अच्छा नहीं लिखा यार, रिएक्शन के साथ लिखूंगा मैं एग्जाम में, नहीं तो मार्क्स कैसे मिलेगा। ये वाली रिएक्शन लिखूंगा ना मैं, केक स्पॉन्जी क्यों हो जाता है। इसके बाद अब आ जाइए जरा फटाफट, ये हो गया, यही सब है यार, और क्या है। इधर आओ भाई जल्दी से, जल्दी से बताओ, how washing soda is prepared from baking powder soda. यार क्या दिक्कत है यार, वॉशिंग सोडा चाहिए, N A two C O three dot ten S two washing soda है, बेकिंग सोडा से बनाना है। बेकिंग सोडा क्या है तुम्हारा बताइए। यस यार, बेकिंग सोडा से इसने पूछा था भाई, क्या कहते हो, क्या कहते हो, क्या ये बात सही है, क्या तुम इससे सेटिस्फाइड हो, बताओ सही लिखा है इन्होंने, बोलो बोलो बोलो, मतलब क्या कंप्लीट आंसर है ये, क्या कहते हो? ये कंप्लीट आंसर नहीं है भाई। <laughs> यार बेकिंग सोडा को पहले गर्म करोगे ना भाई, हाँ क्लास में पढ़ाया है, यही तो बताया था। अरे बेकिंग सोडा को गर्म तो कर भाई, दो स्टेप में लिखेंगे ना। कहाँ हो, इधर आओ। पहला स्टेप क्या करोगे बताओ? ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, यही तो बेकिंग सोडा है, पहले इसको गर्म नहीं करोगे बताओ? पहले इस बेकिंग सोडा को गर्म करोगे स्टेप नंबर वन में, क्योंकि उसने हमें जो स्टार्टिंग रिएजेंट दिया हुआ है, बेकिंग सोडा दिया हुआ है यार, इसको गर्म करोगे तो पहले ये बनेगा सोडियम कार्बोनेट, वाटर और CO2, फिर सोडियम कार्बोनेट जो बन जाएगा इसका रिक्रिस्टलाइजेशन कराएंगे इसका। तो ये स्टेप नंबर वन है, चेक कर लो, ये स्टेप नंबर वन है, ठीक। और इसके बाद इसका रिक्रिस्टलाइजेशन कराएंगे dot dot ten H two O. यहां पे देखो जरा, ये देखिए, अब सोडियम कार्बोनेट जब मिलेगा तो सोडियम कार्बोनेट जब मिलेगा तो इसका रिक्रिस्टलाइजेशन कराएंगे। पूरी कहानी यहां लिखी हुई है, देख लीजिए, पढ़ लीजिए। पहले उसने बोला आपसे, पढ़ लो ध्यान से, वो आधा अधूरा आंसर है, उस पर भरोसा मत करना। उसने पहले बोला कि सोडियम कार्बोनेट लेके आओ, sodium carbonate can be obtained by heating baking soda. पहले बेकिंग सोडा को हीट करिए, स्टेप नंबर वन वो था और स्टेप नंबर टू ये है, तब आपको मार्क्स मिलेंगे। और हीट करने के बाद क्या करिए, रिक्रिस्टलाइजेशन करिए। पढ़ लो ध्यान से, दो रिएक्शंस लिखनी है, एक से काम नहीं चलेगा। दो नंबर का क्वेश्चन भी था, हो जाएगा? बोलो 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 फटाफट, हो जाएगा? बताइए जो बच्चे ऑनलाइन हैं, कॉन्फिडेंस है, कर लोगे दोनों रिएक्शन है, कॉन्फिडेंस, आगे बढ़े, चलो आ जाओ। Give two uses of washing soda. हाँ भाई सुनो ध्यान से, washing soda and baking soda. हाँ वॉशिंग सोडा कौन है तुम्हारा? Na2CO3.10H2O, Na2CO3.10H2O, ठीक है। ये देखिए वॉशिंग सोडा कौन है तुम्हारा? Na2CO3.10H2O। यार इसके यूज आज ही तो बताएं भाई। हाँ ग्लास बनाने में, बोरेक्स बनाने में, परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर, क्या मैं सही हूं? Permanent hardness of water, yes और नो? बोलो बोलो बोलो। तो इन्होंने ग्लास दिया है, सोप दिया है, पेपर इंडस्ट्री में भी होता था मैंने आपको बताया था, और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ बोरेक्स भी मैंने आपको बताया था। इसके अलावा permanent permanent perma perma permanent hardness of water remove करने में, removal of removal of permanent hardness of, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं, आप समझ जाना, removal of permanent hardness of water, okay correct. इसके बाद बेकिंग सोडा कौन होता था आपका? बेकिंग सोडा कौन होता था? NaHCO3, ठीक है, बेकिंग सोडा NaHCO3 होता था। सबसे पहले तो एंटा Acid है भैया, सबसे पहले तो इंग्रेडिएंट इन एंटा Acid, ठीक है। उसके बाद सुनो, soda soda acid fire extinguisher detail में पढ़ाया हुआ है, बोलो बोलो बोलो। उसके अलावा बेकिंग पाउडर बना सकते हो आप, क्या मैं सही हूं? यस सर, ये भी तो यूज में है यार, बेकिंग पाउडर नहीं बना लोगे इसका? बताओ, बेकिंग पाउडर नहीं बना लोगे इसका? बताओ, ठीक, कैसे? इसको टार्टरिक Acid के साथ मिक्स कर लीजिए, बेकिंग पाउडर बन जाएगा।
बेकिंग सोडा को, ठीक। और इसका एक और यूज है, वॉशिंग सोडा का एक और है, क्लींसिंग एजेंट कर लो यार, है ना, ये भी हो जाएगा, क्या ही दिक्कत है। इसका एक और यूज है परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर और क्लींसिंग एक्शन, क्लींसिंग एक्शन नहीं क्लींसिंग एजेंट, है ना, cleansing agent for domestic purpose, for domestic, for domestic purpose, correct, बिल्कुल सही है, हो जाएगा, चलो हो ही जाएगा अब तो, आ जाओ। तो देखा आपने, मैंने आपको यूजेस पे फोकस कराया था क्लास में, उसने यार डायरेक्ट यूज पूछा हुआ एग्जाम में। हाँ अब देखो यार क्या करोगे इसका, है ना, घिसे पिटे सवाल हैं। 2010 में पूछा, 11 में पूछा, बिल्कुल पूछ सकता है। कह रहा write the chemical formula of baking soda. तो भैया बेकिंग सोडा क्या है तुम्हारा, N A H C O three, ये बेकिंग सोडा है। कह रहा how is baking soda prepare. हाँ अब बेकिंग सोडा ही तो प्रिपेयर करना है तुम्हें। बेकिंग सोडा जब प्रिपेयर करते हैं तो यार तरीका बताया है, बेकिंग सोडा जब भी प्रिपेयर करोगे N A H C O three, तो भैया क्लोर एल्कली प्रोसेस की दो चीजें तो लेनी ही लेनी है यार, N A C L S two O brine solution तो लेना ही लेना है, है ना। उसके अलावा अब क्योंकि कार्बोनेट है तो सी ओ टू लोगे, क्योंकि अमोनियम क्लोराइड निकलता है तो अमोनिया, अमोनिया को भूल मत जाना, अमोनिया को भूल मत जाना। बताओ हो जाएगा, बोलो ठीक हो जाएगा रिएक्शन। उसके बाद उसने क्या पूछा आपसे, write the reaction which take place when it heated during cooking. हाँ अब यार जब इसको आपको कुक करोगे, ठीक है, तो ये रिएक्शन होती है, ठीक, ये रिएक्शन होती है, हीट हो जाएगा तो ऐसा। अब पता है उसने क्या बोला है, ड्यूरिंग कुकिंग। पता है बच्चे कौन से लिख के आएँगे, वो वाली लिख के आएँगे, टार्टरिक Acid के साथ जब मिलाते हैं, बेकिंग पाउडर की नहीं पूछी है, बेकिंग पाउडर की नहीं पूछी है, बेकिंग पाउडर की नहीं पूछी है। सवाल पढ़िए, write the reaction which take place when it is heated. तो इट किसके लिए लगा हुआ है, बेकिंग सोडा के लिए लगा हुआ है। तो भैया N A H C O three को गर्म करना है आपको, और इसको गर्म करोगे तो सी ओ टू गैस निकलेगी, वाटर निकलेगा और सोडियम कार्बोनेट निकल जाएगा। बैलेंस कर लोगे, यहाँ टू चिपका दोगे, हो गया बैलेंस, चेक कर लो, हो जाएगा। बताइए, सवाल को ध्यान से पढ़िएगा, उल्टे सीधे आंसर मत करिएगा। उसने देखिए सवाल किसके लिए पूछा है, सवाल पूछा है उसने बेकिंग सोडा के लिए, तो बेकिंग पाउडर वाली रिएक्शन मत लिख के आइएगा, एच प्लस आयन जिसमें था, टार्टरिक Acid वाला, वो नहीं लिखेंगे। नाउ अगला सवाल, यस ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, baking powder house soft and spongy, ये हो गया, ये हो गया, इसके बाद ये भी हो गया, इधर आ जाओ, हम्म, चलो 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 आ जाओ। Name the gas evolved when the sodium hydrogen carbonate is made to react with the dilute hydrochloric acid. How you will test the gas? दो नंबर में पूछा है यार, तो रिएक्शन तो पूछी नहीं है। अब आप चेक कर लो, चेक कर लो, sodium hydrogen carbonate is made to dilute hydrochloric acid. तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट क्या होता है, N A H C O three क्या होता है बताओ, यही होता है। और डाइल्यूट एच सी एल के साथ कराओगे तो यार acid बेस रिएक्शन होगी, ये बेस हो गया आपका, बेसिक इन नेचर, ये Acid है, acid बेस रिएक्शन होगी, सॉल्ट और वाटर बनेगा, ठीक। सॉल्ट क्या बनेगा, Na और Cl माइनस से NaCl, ये सॉल्ट हो गया आपका, न्यूट्रल सॉल्ट है ये, पीएच इसका सेवन है, NaCl बन गया सॉल्ट, साथ में पानी निकलेगा, और अगर कार्बोनेट है तो CO2 गैस निकलेगी, और CO2 गैस क्या करेगी, लाइम वाटर को मिल्की कर देगी, सौ बार मैंने बता दिया है। हो जाएगा, बोलो हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखिए जरा ध्यान से, और रिएक्शन यार ये ना लाइम वाटर मिल्की वाली सौ बार लिखवा चुका हूँ, तब मैं ये सब नहीं कर रहा हूँ। अब आप यहाँ जरा सवाल में आइए फटाफट।
कह रहा white powder is added to while baking breads and cake to make them soft and fluffy, what is the name of the powder? हाँ भैया पाउडर कौन सा है बताओ। ब्रेड वर्ड बनाओगे, ब्रेड को अगर आप स्पॉन्जी फ्लफी ये सब करोगे, सॉफ्ट करोगे, तो भैया कौन सा पाउडर यूज करोगे बताओ? बेकिंग पाउडर। और बेकिंग पाउडर क्या होता है? तो बेकिंग पाउडर क्या होता है? बेकिंग सोडा ले लीजिए यानी कि NaHCO3, और एडिबल Acid ले लीजिए जैसे कि टार्टरिक Acid, ठीक। और ऐसा जब करोगे तो अभी पूरी कहानी बताई थी, कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा। रिएक्शन जरूर लिखेंगे जो अभी दिखाई थी, रिएक्शन जरूर लिखेंगे, रिएक्शन नहीं लिखोगे तो अच्छी बात नहीं होगी, ठीक। वो रिएक्शन पूछे चाहे ना पूछे आपको रिएक्शन लिखना है। What are the main ingredients? तो मेन इंग्रेडिएंट्स क्या है? NaHCO3 और edible acid, tartaric acid. What are the functions of each ingredient? हाँ अब देखो जरा, फंक्शन ऑफ ईच इंग्रेडिएंट पूछा है बच्चों उसने, तो सुनो ध्यान से, दो इंग्रेडिएंट है इसके, एक तो टार्टरिक Acid, टार्टरिक Acid आपको H plus देगा और ये किसको न्यूट्रलाइज करेगा भैया सुन लो, tartaric acid will neutralise, will, will neutralise, neutralise Na2CO3। कुछ याद आया या भूल गए हो? क्यों भाई, उसने सही आंसर नहीं लिखा है, पूरा आंसर सुनिए। एक इंग्रेडिएंट है टार्टरिक Acid जो कि आपको ये एसिडिक नेचर का है, तो ये Na2CO3 को न्यूट्रलाइज करेगा, याद आया। और दूसरा इंग्रेडिएंट है NaHCO3, तो ये क्या करेगा, ये CO2 gas देगा। दोनों का काम नजर आया कि नहीं बताइए? CO2 gas की वजह से स्पॉन्जी हो जाएगा और टार्टरिक Acid की वजह से जो सोडियम कार्बोनेट थोड़ा बहुत बनता होगा वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, क्योंकि सोडियम कार्बोनेट का टेस्ट कैसा होता था, बिटर होता था, है ना, याद है बताइए, ठीक है, ओके। इनका आंसर सही नहीं है कंप्लीट। क्या आपको आंसर समझ में आया? दोनों इंग्रेडिएंट कौन कौन से? NaHCO3 का काम है CO2 release करना, क्योंकि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है जिससे कि स्पॉन्जी हो जाएगा, और टार्टरिक Acid का काम है Na2CO3 को, अ, न्यूट्रलाइज करना अगर कोई Na2CO3 बना होगा तो, ठीक। ये देखिए लिखा भी है इन्होंने कि टार्टरिक Acid इज, अच्छा लिखा तो है नीचे, to avoid the bitter taste, bitter taste by, हाँ ठीक है, सही तो है, दोनों का लिखा है यार इसने, सही लिखा, मैंने पढ़ा नहीं था, सॉरी। हो जाएगा, बोलो बोलो बोलो, पढ़ो पूरा आंसर यहां से लेके यहां तक, दो बार पढ़ो। ओके नाउ नेक्स्ट इज, हाँ वही पुरानी कहानी सुन लो भाई। उसने बोला write the chemical name and formula of the gypsum. हाँ भाई, chemical name and formula of gypsum. तो जिप्सम क्या होता था आपका, जिप्सम क्या होता था आपका, C A S O four dot two S two O. हाँ भाई जरा इसका क्या नाम है, ये जिप्सम तो इसका कॉमन नेम है, मान लीजिए जिप्सम तो इसका कॉमन नेम है, ये सी एन, सी एन का मतलब कॉमन नेम, और इसका केमिकल नेम, याद है कैल्शियम सल्फेट, और टू के लिए क्या लगाते हैं, डाईहाइड्रेट। सी ए एस ओ फोर का मतलब होता है कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट, और डॉट के बाद टू, टू के लिए हम डाई लिखते हैं तो डी आई डाई, डाई का मतलब टू और एच टू ओ का मतलब हाइड्रेट, डाईहाइड्रेट। ठीक, चेक कर लो, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट इसका केमिकल नेम है। उसके बाद when gypsum is heated at 373 kelvin, हाँ भैया क्या बन जाएगा, C A S O four dot two H two O को जब आप 373 केल्विन पे गर्म करेंगे तो आपको पीओपी नहीं मिल जाएगा। Calcium sulphate hemihydrate C A S O four dot half H two O, ठीक, और प्लस आपका वन एंड हाफ वाटर बाहर हो जाएगा। वन एंड हाफ वाटर क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। क्या दिक्कत है यार, चेक कर लो। टोटल वाटर कितने थे, टू, तो टू में से हाफ यहाँ गया तो वन एंड हाफ बाहर निकल गया, ठीक। और यही तो पीओपी है, पीओपी का मतलब प्लास्टर ऑफ पेरिस, और प्लास्टर ऑफ पेरिस जो होता है उसका ही केमिकल नेम पीओपी, तो उसका कॉमन नेम है यार, सीएन का मतलब कॉमन नेम, सीएन का मतलब कॉमन नेम, और केमिकल नेम क्या है इसका, केमिकल नेम यदि आप लिखोगे तो केमिकल नेम क्या होता है इसका बताइए, कैल्शियम सल्फेट और हाफ का मतलब हेमी, हाफ का मतलब hemi, correct, calcium sulphate hemi hemihydrate, half को हेमी बोलते हैं। कैल्शियम, यहां देखो जिप्सम में टू वाटर थे इसलिए डाईहाइड्रेट, और यहां हाफ वाटर है, हाफ को हेमी बोलते हैं, H E M I hemi, तो calcium sulphate H E M I hemi, और पानी लगा हुआ है इसलिए हाइड्रेट कैल्शियम, ठीक, ये चीज है। तो बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखनी थी तो ये रही, चेक कर लो यार। This is the action of heat at 373 kelvin on gypsum, ये तुम्हारा जिप्सम था। चलो आ जाओ भैया नेक्स्ट, आ जाओ नेक्स्ट, हो जाएगा। और कुछ क्या करना चाहते हैं सॉल्ट में, देखते हैं, ये सब तो आप कर ही लोगे। अब फिर वही कहानी यार, चेक कर लो। कह रहा है state the chemical name of the plaster of Paris, तो केमिकल नेम क्या है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, अभी अभी बताया भाई, कैल्शियम सल्फेट हेमी, हाफ के लिए हेमी हाइड्रेट, यही तो पीओपी है, और इसका ही तो केमिकल नेम क्या है, कैल्शियम सल्फेट हेमी हाइड्रेट, हेमी का मतलब हाफ, ठीक। उसके बाद write a chemical equation to show the reaction between POP and water, बहुत इंपॉर्टेंट है यार, चेक कर लो। ये पीओपी ले ली, पानी ले लिया, तो वापस से सॉलिड हार्ड मास बन जाएगा जिप्सम, सॉलिड हार्ड मास वापस से बन जाएगा जिप्सम। इसीलिए प्लास्टर ऑफ पेरिस को मॉइस्चर से दूर रखना चाहिए। इसीलिए जो आपकी पीओपी है, अगर आपके घर में कोई पीओपी बच गई हो, प्लास्टर ऑफ पेरिस आपके घर में कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो उसको अच्छे से जो प्लास्टिक के बैग्स होते हैं उसमें पैक करके और हम मॉइस्चर से दूर रखेंगे। क्यों? क्योंकि अगर उसमें मॉइस्चर लग गया, अगर मॉइस्चर लग गया, मॉइस्चर मतलब one and half water molecule ले लेगा और सॉलिड हार्ड मास बना देगा यार जिप्सम, और फिर आपका पीओपी खराब हो जाएगा। ये लो, ठीक। अच्छा, एक चीज मुझे याद आ गई तो मैं आपको बताना चाहता हूं, सुनिए, एक चीज मुझे याद आ गई तो मैं आपको बताना चाहता हूं, बताना मैं आपको ये चाहता हूं, सुनो भैया, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर क्या कहता है? एनसीईआरटी एग्जाम्पलर एक आंसर में क्या लिखता है? वो लिखता है because here half water molecule, POP में क्या है, समझ लेना भाई, सुन लो, थम जाओ थोड़ा सा, थम जाओ, सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं, बोर्ड एग्जामिनेशन का सवाल सुनिए, सुनिए सवाल। वो आपसे ये पूछेगा, जरा सुनिए, वो आपसे ही पूछेगा भैया पीओपी सॉफ्ट क्यों होता है? सुनो, हाँ, POP plaster of Paris soft क्यों होता है और जिप्सम हार्ड क्यों होता है? ये देखो भैया, देखा, ये तो नहीं पूछेगा जिप्सम हार्ड क्यों होता है, लेकिन आपसे पूछ सकता है पीओपी सॉफ्ट क्यों होता है। तो सुनो सुनो, पता है पीओपी सॉफ्ट इसलिए होता है, अच्छा चलो गेस करो, देखते कौन बच्चा इसका आंसर आपको आता हो चाहे ना आता हो, लेकिन लिख के क्या होगा एग्जाम में, देखते हैं वो क्या लिखवाना चाहता है। बताओ, मान लो आपको नहीं समझ में आ रहा है कुछ, तो उसने पूछा कि calcium sulphate hemihydrate POP soft क्यों होता है, ये सॉफ्ट क्यों होता है, तो आंसर क्या लिखा जाएगा, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, बताओ। उसने सॉफ्ट कहीं नहीं बोला है, लेकिन <laughs> हाँ, बताओ क्या लिखोगे, यही तो पढ़ाया था यार, बताओ। सॉफ्टनेस के बारे में मैंने नहीं बताया अभी तक, वो अलग बात है, लेकिन आप लिखोगे क्या, कुछ मन में आ रहा है, कुछ मन में आ रहा है, बताओ, कुछ मन में आ रहा है, कुछ मन में आ रहा है, बताओ। जो बच्चे ऑनलाइन है ऐप पे, तुम्हारे मन में नहीं आ रहा है? अरे तुम्हारे मन में नहीं आ रहा है कि यहां क्या लिखोगे, बताओ। याद करो एनसीईआरटी की वो लाइन, समझा तो मैं दूंगा, एनसीईआरटी की लाइन नहीं याद आ रही तुम्हें, ऐसा क्यों लिखा जाता था, वही उसका आंसर है। अरे भूल गए हो क्या यार, ये एक पानी का मॉलिक्यूल है और इधर से एक कैल्शियम सल्फेट और इधर से एक कैल्शियम सल्फेट, तो पानी का एक मॉलिक्यूल, पानी का one molecule is shared by two formula unit of CaSO4, two formula unit of CaSO4। क्यों भैया, ये बात याद है? बताइए। One water molecule is shared by two formula unit of calcium sulphate, ठीक ठीक है। अब सुनो जरा ध्यान से, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट में क्या होता था, यानी कि जिप्सम में, तो जिप्सम में कैल्शियम सल्फेट ये ऐसे बेचारा बीच में फंस गया और एक H2O ने इधर से इसको घेरा और एक H2O ने इधर से घेरा, यार चेक कर लो, मतलब एक बार इधर से बॉन्डिंग हुई पानी के साथ, एक बार इधर से बॉन्डिंग हुई, और यहां पर क्या हुआ, यहां पर एक ही पानी का मॉलिक्यूल है, मतलब यहां पर बॉन्डिंग और यहां पर बॉन्डिंग, यानी कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहां पर और यहां पर। तो पता है पानी ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा रहा है, वैसे बस आप ऐसा समझ लो। अब मुझे ये बताओ कि यहां पे ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, force of attraction, force of attraction यहां पे ज्यादा लगेगा या यहां पे ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, बताओ। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहां पे ज्यादा लगने की उम्मीद है, बोलो बोलो बोलो। जहां पे पानी ज्यादा वहां फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा, ये मैं आपको हिंट दे रहा हूं, बताओ, बोलो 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 जल्दी से बोलो।
बोलो। तो यहाँ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है तो यार हार्ड हो जाएगा, ये ऐसा पास पास आ जाएगा, इसका क्रिस्टल जो भी बनेगा वो काफी हार्ड होगा और यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट होगा, समझ गए, क्योंकि केवल half water molecule shared by two formula unit of calcium sulphate. तो इसका आंसर यही, अगर उसने एग्जाम में पूछ लिया, अगर उसने एग्जाम में पूछ लिया कि पीओपी सॉफ्ट क्यों है, तो भैया सुनो, पीओपी सॉफ्ट होने का रीजन है because, because, because in POP, in POP, in POP one water molecule, one water molecule, अब मुझे याद आ गया तो मैंने आपको बता दिया, one water molecule is shared by, is shared by two, two, और आपको याद है कौन से शब्द का यूज करते थे हम, formula unit, okay, is shared by two formula unit of calcium sulphate, two formula unit of calcium sulphate, correct. बस ये चीज लिखनी। और सुनो, अगर क्वेश्चन पूछ लिया कि ये जिप्सम हार्ड मास क्यों होता है, तब क्या लिखोगे, तब क्या लिखोगे, because it is dehydrated, it is dehydrated means one formula unit is attached to two water molecules, one formula, या आप सिंपल लिख दो one formula unit of calcium sulphate contain two water of crystallization, ऐसे आप लिख दीजिए, हो जाएगा, बताओ। ओके नाउ अब, अब आ जाओ जरा फटाफट, ये हो गया, कहां तक पहुंचे हैं देख लें। हम्म, सॉल्ट चल रहा है यार अब, है ना, सॉल्ट चल रहा है। चलो आ जाओ फटाफट भाई, यहाँ पे आओ, सवाल नंबर बारह, जल्दी से दो सेकंड में करना है आपको, सॉल्ट का नेचर बताना है, एसिडिक की बेसिक है, दो सेकंड में करना है। NaCl कराऊंगा नहीं, आपको पता है, इसको ब्रेक करोगे तो Na प्लस मिलेगा, Cl माइनस मिलेगा, Na को दोगे आप OH माइनस तो बनाएगा NaOH, और Cl का माइनस को दोगे H प्लस तो बनाएगा HCl। तो स्ट्रॉन्ग Acid हो गया और स्ट्रॉन्ग बेस हो गया तो न्यूट्रल सॉल्ट हो जाएगा, ठीक। तो न्यूट्रल कौन हो गया, NaCl न्यूट्रल हो गया, बताइए, ठीक। और इसी तरीके से यहां पर आओ, सोडियम सल्फेट को ब्रेक करोगे भैया तो मिलेगा sodium ion, Na plus ion, और मिलेगा सल्फेट टू माइनस आयन, और कैटायन को क्या दोगे, हाइड्रोक्साइड, इसको दोगे हाइड्रोक्साइड OH माइनस तो देगा आपको NaOH, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो ये बेस हो गया जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है, याद कराया क्लास में। और सल्फेट को क्या दोगे, H प्लस, तो बनाएगा एच टू एस ओ फोर, जो कि क्या है आपका स्ट्रॉन्ग Acid है। अब बता दो भाई, स्ट्रॉन्ग Acid स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट कैसा होता है, न्यूट्रल। तो ये दोनों चले गए न्यूट्रल में, क्या दिक्कत है चेक कर लो। <clears throat> फिर आ जाइए जरा कैल्शियम क्लोराइड में, हाँ कैल्शियम क्लोराइड में, ठीक। हम्म, अब यार ये देखो जरा, कैल्शियम क्लोराइड जो है ना, फिर से वही चीज़ हो जाएगी अब कंफ्यूजन वाली, है ना, क्या कहते हो बताओ। ये तो बड़ा फंसा दिया यार, पता है क्यों फंसा दिया, इनका आंसर पे मुझे भरोसा नहीं हो रहा है, इनके आंसर पे मुझे भरोसा नहीं हो रहा है, क्योंकि कैल्शियम अगर आप, अ, हम्म यस, सुनो, इनके आंसर पे भरोसा नहीं भाई मुझे, ना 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 ना, ग्रुप नंबर टू का एलिमेंट है भैया, चेक कर लो, है ना, मैंने आपको बताया था, ठीक है, क्लास में, इनके आंसर पे मुझे भरोसा नहीं है भाई, मुझे भरोसा नहीं है इसके आंसर पे, चेक कर लो। ग्रुप नंबर टू का जो एलिमेंट है आपका, है ना, कौन कौन सा बताओ, मैग्नीशियम और कैल्शियम, ये भी तो एल्कली थे, और इस पे हमारी चर्चा हुई थी क्लास में कि इसको हमने स्ट्रॉन्ग बेस में रखा था, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस की कहानी क्या थी, हंड्रेड परसेंट आयनाइज, बोलो बोलो बोलो, हंड्रेड परसेंट आयनाइज, सही है। तो भाई ये स्ट्रॉन्ग बेस ही है आपका, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस ही है भाई, है ना, क्योंकि पानी में डालूंगा तो हंड्रेड परसेंट आयनाइज, हंड्रेड तो नहीं होगा बट लगभग लगभग हंड्रेड के आसपास होगा, तो क्या दिक्कत है यार, है ना। आ जाओ फिर, आ जाओ। अब यार वही चीज़ हो गई ना कि इसको एसिडिक में इन्होंने डाल दिया एक तरीके से, सोच भी ये लोग सही रहे हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्लास टेन तो मैं इसको न्यूट्रल में ही डालूंगा यार, चेक कर लो। कैल्शियम को हाइड्रोक्साइड, भाई यहाँ से आपको कौन कौन सा आयन मिलेंगे, यहाँ मैं करके दिखा देना, रुक जाओ। अब एसिडिक उसने लिखा है, उसका रीजन है, लेकिन नहीं एसिडिक नहीं, आप न्यूट्रल पीएच ही सेवन रखोगे इसका, ठीक है, न्यूट्रल आप इसका पीएच सेवन रखोगे, इसका आप हाइड्रोलिसिस करोगे अगर, ठीक है, यस सही है सही है सही, जो हमने क्लास में पढ़ा वही हम करेंगे, ठीक है, ओके करेक्ट, जो हमने क्लास में पढ़ा है वही हम करेंगे। इधर आइए, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, ठीक है भैया, गलत आंसर पे मत जाना लल्ला, गलत आंसर पे मत जाना भाई। देखो कैल्शियम क्लोराइड की हाइड्रोलिसिस कर दो, यानी कि आपको क्या मिलेगा, पहले पानी में डालोगे C A two plus ion और C L minus ion, chloride ion, C A two plus को दे दो ओ एच तो बनेगा C A O H whole twice, और C A O H whole twice है तो है तो है तो है तो स्ट्रॉन्ग बेस है यार, चेक कर लो। और एच सी एल माइनस को क्या दे दोगे, एच प्लस, तो दे देगा एच सी एल तुम्हें, लो, ठीक, तो स्ट्रॉन्ग Acid है ये, और ये स्ट्रॉन्ग बेस है, strong acid strong base, neutral salt आ जाएगा यार, चेक कर लो, ये भी चला जाएगा न्यूट्रल में, ठीक है, तो ये भी चला गया किसमें, न्यूट्रल में, ठीक है, ये भी लगभग न्यूट्रल में चला जाएगा, ठीक। अब पोटेशियम कार्बोनेट चेक कर लो भैया, पोटेशियम कार्बोनेट यहाँ करा देता हूँ, के टू सी ओ थ्री को यदि आप ब्रेक करोगे तो आपको मिलेगा के प्लस आयन। ब्रेक करने का मतलब है हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, पानी में डाल दो ना यार, उठा के पानी में डाल दो, ठीक। अब सुनो, कैटायन को क्या दोगे, ओ एच माइनस, तो इसको दोगे ओ एच माइनस तो बनाएगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, इसको दोगे तो बनेगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक। तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, क्लास में बताया है। और कार्बोनेट को दोगे एच प्लस आयन तो बनेगा कार्बोनिक acid, S two C O three तो वीक Acid है यार, चेक कर लो, वीक मिनरल Acid होता है ये, ठीक। ये क्या है, वीक मिनरल Acid है, वीक Acid है ये, चेक कर लो। तो वीक Acid और स्ट्रॉन्ग बेस, तो नेचर कैसा आएगा, बेसिक हो जाएगा ये, कैसा है, बेसिक सॉल्ट है आपका, चेक कर लो। पोटेशियम सॉल्ट, ये सही लिखा है यार इन्होंने, बेसिक सॉल्ट। एक बच्चा कह रहा है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को वीक बेस दिया हुआ है इस शान में, पर यार मैंने गूगल पे इसको अच्छी तरीके से चेक कर लिया था, है ना, स्ट्रॉन्ग बेस की कैटेगरी में रख रहे थे वो लोग तो। और अगर तुम कैल्शियम क्लोराइड का पीएच चेक करोगे ना, कैल्शियम क्लोराइड सॉल्ट का पीएच चेक करो पानी में डाल के तो सेवन के आसपास आता है यार। कैल्शियम क्लोराइड थोड़ा सा ले लो और एक्वा सॉल्यूशन बनाओ, पानी में डालो कैल्शियम क्लोराइड को, ठीक, कैल्शियम क्लोराइड का पीएच चेक कर लो, चेक कर लो, गूगल पे चेक कर लो, न्यूट्रल ही है यार, सात के आसपास आएगा अकॉर्डिंग टू क्लास टेंथ। अच्छा आपने देखा तो वीक दिखा रहा है, नहीं यार स्ट्रॉन्ग बेस है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस है, करेक्ट, ओके। तो मैं तो भाई न्यूट्रली बताऊंगा अब, है ना, एक तो इन्होंने क्वेश्चन ऐसा दे दिया आपको कंफ्यूज करना, न्यूट्रली रखोगे यार, है ना, स्ट्रॉन्ग बेस है वो, चेक कर लो एक बार अच्छे से, फिर से चेक कर लेना। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी आपका स्ट्रॉन्ग बेस में ही आएगा, ठीक है ना। वो वीक है किसके कंपैरिजन में, वो वीक है इसके, इसके कंपैरिजन में वीक है, मतलब ग्रुप नंबर वन के जो एलिमेंट है उसके कंपैरिजन में वीक है। ग्रुप नंबर वन के एलिमेंट कौन से हैं आपके, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसके कंपैरिजन में वीक है, है ना। कौन कौन, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। समझो जरा बात को, देखो पता है कि ये हंड्रेड परसेंट तो आयनाइज नहीं होता होगा, ये बात तो है, थोड़ा बहुत तो बचता होगा, लेकिन ninety five percent, ninety nine percent strong, हाँ स्ट्रॉन्ग बेस दिया होगा। ये देखो ना, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस दिया होगा भाई, चेक कर लो, स्ट्रॉन्ग बेस दिया होगा, चेक कर लो, उसी से किया है मैंने सवाल। अब स्ट्रॉन्ग का मतलब ये थोड़ी ना है कि मतलब एकदम ही हंड्रेड ही परसेंट हो जाए यार, ठीक है नाइन्टी परसेंट भी हो रहा होगा तो रख देंगे स्ट्रॉन्ग की कैटेगरी में, ठीक, ओके भाई। अब मैं इतना डिस्कस नहीं करूंगा, एक्चुअल पीएच निकालना सीखेंगे क्लास इलेवेंथ में, ठीक है, किसी भी सॉल्ट का। अभी तो हम ऐसे ही करेंगे इस सवाल को, ठीक है, न्यूट्रल में ही लेके जाऊंगा मैं इसको, ठीक। और देख लो एक चीज़ और, आपके में नहीं आया है, देखो सीबीएसई ने ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करी आपके साथ, सीबीएसई ने आपके साथ बेवकूफ़ी नहीं करेगा वो, वो सीबीएसई वही सवाल देगा जो बन जाएगा आपसे। बनने का मतलब है जो अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी चलेगा। देख रहे हो सीबीएसई ने बेवकूफ़ी नहीं करेगा कभी भी ऐसी, ना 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 ना, ये कहीं और आया और 2014 में बेवकूफ़ी करी गई, बच्चे कंफ्यूज, मास्टर भी कंफ्यूज, ठीक, परेशान ना हो। चलो इधर आओ। अब देखो यार, अब आप देखोगे ना आपका जो सीबीएसई का सवाल आता है वो बहुत नाप तौल के देगा आपको। ये देखो सीबीएसई बहुत नाप तौल के आपको परेशान नहीं करेगा वो। ये देख लीजिए पोटेशियम सल्फेट क्या आपको परेशान कर रहा है, पोटेशियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है, के टू एस ओ फोर, कर लो हाइड्रोलिसिस, तो यहां से क्या मिलेगा, के प्लस आयन, और क्या मिलेगा S O four two minus ion, तो के प्लस को क्या दोगे, ओ एच माइनस, तो के ओ एच बनेगा तुम्हारा बेस, और एस टू एस ओ फोर इसको एच प्लस दोगे तो एस टू एस ओ फोर बन जाएगा यार, चेक कर लो, स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग Acid, चेक कर लीजिए, तो न्यूट्रल हो जाएगा, बताओ, तो न्यूट्रल सॉल्ट हो गया, potassium sulphate neutral. Ammonium chloride यार आज ही बताया है, कितनी बार बताऊंगा, अमोनियम क्लोराइड भी आपका क्या हो गया, बेसिक, क्यों भाई आज ही बताया है ना, तो छोड़ दें इसको, कर लोगे। अमोनियम क्लोराइड किससे किससे मिलकर बना रहता है, N H four O H, ammonium hydroxide, weak base है ये, वीक बेस है और एच के साथ, है ना, एच क्या है, स्ट्रॉन्ग Acid, तो एसिडिक हो जाएगा ये। बताओ अमोनियम क्लोराइड कहाँ जाएगा, एसिडिक में, तो चेक कर लो एसिडिक में अमोनियम क्लोराइड चला गया, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट है सोडियम कार्बोनेट Na2CO3, तो सोडियम कार्बोनेट में सोडियम हाइड्रोक्साइड से और कार्बोनेट को H प्लस दोगे तो कार्बोनेट को H प्लस दोगे तो H2CO3, तो ये स्ट्रॉन्ग बेस हो गया और कार्बोनिक Acid आपका वीक Acid हो गया। चेक कर लो यार, बेस बेसिक इन नेचर हो जाएगा, मेटल के कार्बोनेट वैसे भी बेसिक इन नेचर होते हैं तो बेसिक सॉल्ट हो गया सोडियम कार्बोनेट। और सोडियम क्लोराइड होता है न्यूट्रल, मैंने आपको बताया है, तो न्यूट्रल में चला गया सोडियम क्लोराइड। चेक कर लो, ये सीबीएसई का सवाल है, देखिए सीबीएसई ने आपसे बेवकूफी नहीं करी, सीबीएसई वही देगा आपको जो उसने एनसीईआरटी में दिया हुआ है। Okay, hello mic check, hello hello, yes, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है, बोलो बोलो बोलो, आवाज आ रही कि नहीं आ रही बताइए जो लोग लाइव हैं अभी क्लास में, यस और नो कर दो, yes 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 yes, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे आ जाइए जरा जल्दी से, यहाँ पर आइए जल्दी से। Question number 14, explain why an aqueous solution of sodium sulphate is neutral while aqueous solution of sodium carbonate is basic in nature. नहीं पढ़ाऊंगा, समझ गए, नहीं पढ़ाऊंगा, पढ़ लो यार, पढ़ लो, तुम्हें इसका आंसर नहीं पता, बताओ। सोडियम सल्फेट किससे मिलकर बना है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और सल्फ्यूरिक Acid से, तो न्यूट्रल होगा। और सोडियम कार्बोनेट अभी अभी कराया था, हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट सोडियम हाइड्रोक्साइड से और कार्बोनिक Acid से H two C O three से, तो बेसिक होगा, ठीक हो जाएगा। Next, the colour of copper sulphate solution changes when iron nail is dipped in it, state the reasoning. अरे यार क्या बकवास क्वेश्चन, सुनो नहीं कराऊंगा, चैप्टर नंबर 1 का आ गया, हटाओ, रिवीजन हो चुका है इसका। नेक्स्ट देखो, ग्रीन विट्रियोल क्या होते हैं, याद है ग्रीन विट्रियोल क्या होते हैं आपके, green vitriol F E S O four dot seven S two O, बताओ यही तो ग्रीन कलर का था। अब उसने आपसे क्या पूछ लिया, हीटिंग इफेक्ट। अरे चैप्टर नंबर 1 का भाई हटाओ, याद आई रिएक्शन, बताओ गरमाओ इसको। <laughs> हीटिंग इफेक्ट वाला याद है, दो स्टेप में रिएक्शन होती थी, बोलो बोलो बोलो, हाँ छोड़ दो, S O two S O three निकल जाएगा। ठीक, अगला सवाल ये लो भाई, चैप्टर नंबर 1 का रिपीट कर रहे हैं इसलिए मैं छोड़ दे रहा हूं। ये लो, crystal of substance change their colour on heating in a close vessel but regained after some time when, uh, when they were allowed to cool down. हाँ ठीक है, ठीक है भैया, क्लोज वेसल में करोगे, क्लोज वेसल में करोगे, बर्तन क्लोज है, बर्तन क्लोज है, टेस्ट ट्यूब ले ली, टेस्ट ट्यूब ऊपर से अगर क्लोज कर दी, मान लो उसमें कॉर्क लगा दिया भैया तुमने, और कॉपर सल्फेट को रखा था, पहले ये ब्लू कलर का था, क्यों? क्योंकि पहले कॉपर सल्फेट क्या था, पेंटाहाइड्रेट, यानी कि फाइव एस टू ओ था इसमें, तो ब्लू विट्रियोल गर्म करा तो पहले व्हाइट हो गया। अब पानी की ड्रॉपलेट यहां लग जाएंगी कि नहीं लग जाएंगी बताओ?
पानी की ड्रॉपलेट यहाँ आ गई कि नहीं आ गई? ऊपर से तुमने बंद करके रखा है तो पानी वेपर बन के उड़ नहीं पाएगा। जब ठंडा करोगे तो पानी कंडेंस हो जाएगा और पानी कंडेंस होके वापस भी तो गिरेगा जाके, तो रिवर्स प्रोसेस नहीं हो जाएगा, रिवर्स प्रोसेस नहीं हो जाएगा। ये जो कॉपर सल्फेट है, ये जो कॉपर सल्फेट है सी यू एस ओ फोर, क्या ये वापस उन्हीं पानी के मॉलिक्यूल के साथ क्या केमिकली बॉन्डेड नहीं हो जाएगा? सी यू एस ओ फोर अपना क्रिस्टल नहीं बना लेगा तो वापस ब्लू कलर नहीं आ जाएगा। बर्तन बंद है, क्लोज वेसल है, चेक कर लो। ओके बताइए, ठीक। नाउ नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, ठीक, इसको हम फिनिश कर लेते हैं यहाँ तक, है ना, यहाँ तक हो जाएगा। चलो जल्दी से आ जाओ। देखो नेक्स्ट क्या है, आज बहुत क्लास लगा दी मैंने यार। ये मेटल नॉन मेटल की रिएक्शन है, एल्युमिनियम करेगा फिर सल्फेट से एल्युमिनियम सल्फेट बनेगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, है ना। और एल्युमिनियम सल्फेट, अरे ये नहीं यार, ये मेटल नॉन मेटल में आएगा सब, छोड़ो इसको भी, ठीक। इसके बाद ये वाला सवाल देखो, twenty first, twenty part one, what would you, what would be the colour of the solution when copper oxide and dilute hydrochloric acid. Okay, हाँ क्यों भाई भूल गए हो क्या? अरे चैप्टर नंबर वन का है, कॉपर क्लोराइड नहीं बन जाएगा, चेक कर लो। कॉपर ऑक्साइड CuO को रिएक्शन कराओगे डाइल्यूट HCl के साथ, क्या पढ़ाया था बताइए? मेटल का ऑक्साइड है, बेसिक acid बेस रिएक्शन होगी, सॉल्ट बनेगा तो CuCl2 बन जाएगा, CuCl2 बन जाएगा, पानी बाहर हो जाएगा। CuCl2 का कलर कैसा होता था? CuCl2 का ही तो कलर क्या होता था? ग्रीन नहीं हो, ब्लूइश ग्रीन नहीं होता था। बताओ CuCl2 का एक्वा सॉल्यूशन बनेगा ब्लू ग्रीन कलर का, बोलो सही है, correct. Okay now next is अगला सवाल, write chemical equation which represent the effect of a base nullified. अरे यार acid बेस लिखना है हमें, acid बेस रिएक्शन लिखना है, तो acid बेस स्ट्रॉन्ग acid ले लो, स्ट्रॉन्ग बेस ले लो, लेकिन इस रिएक्शन में एक बात जरूर लिखिएगा, जब भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगी भाई तो अलग से दिखा देना कि H plus और OH माइनस, H plus कहां से आएगा? Acid से, और हाइड्रोक्साइड आएगा कहां से? बेस से, तो क्या वाटर नहीं बन जाएगा बताइए न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में? बताइए, ये बात तो जरूर लिख देना भाई, ये रिएक्शन लिखने के बाद ये बात तो जरूर लिख देना जब भी न्यूट्रलाइजेशन करवाना चाहेगा तुमसे, करेक्ट। नेक्स्ट इज ये लो भाई, how will you prove that the given salt is carbonate of metal. तो कार्बोनेट ऑफ मेटल है तो भैया गर्म कर दो, गर्म करोगे CO2 गैस निकलेगी, CO2 गैस निकलेगी, लाइम वाटर को मिल्की कर देगी यार, क्या दिक्कत है। ओके समझ गए। एक तो ये, अब इन्होंने अलग आंसर लिखा हुआ है वो भी लिख सकते हो यार। तो मेटल का कोई कार्बोनेट है अगर तुम्हारे पास, मेटल का अगर कोई कार्बोनेट है तो भैया किसी Acid से रिएक्शन करा दो यार, क्या दिक्कत है। किसी Acid से रिएक्शन करा दो, तुम HCl से रिएक्शन करा दो, H2SO4 से रिएक्शन करा दो, तो तुम्हारे पास क्या बनेगा? सॉल्ट बनेगा NaCl, तुम्हारे पास क्या होगा? H2O बनेगा, और एफेवेसेंस बुदबुदाहट की आवाज के साथ कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी जो कि लाइम वाटर को मिल्की कर देगी।
क्वेश्चन पढ़ लो और आंसर पढ़ लो यहाँ से यहाँ तक। रिएक्शन पूछी नहीं है तो इतना कोई इसमें लिखने की जरूरत है नहीं आपको, ठीक। चलो ये वाला पोर्शन सुबह फिनिश करके लॉन्ग लॉन्ग आंसर, चलो ये वाला पोर्शन सुबह कर लेंगे ना, या इस पोर्शन को ख़त्म कर दें क्या, क्या कहते हो बताओ, इस पोर्शन को फिनिश कर दें क्या, शॉर्ट आंसर वाले पोर्शन को कल, ठीक है जाइए कल, ठीक है जाइए कल, कल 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 बहुत सारी क्लास हो गई, जाइए जाइए जाइए, इसको फिनिश कर दो, मतलब यहाँ तक हो गया, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट कर लेंगे, शॉर्ट आंसर से स्टार्ट कर लेंगे, कल ख़त्म करा देंगे इसको दो तीन क्लास लेके, जाइए।